है लो जी है क्या हाल चाल कना सभी कें है क्या हाल चाल है सभी कें हैल RAW चाल है लेट मिन भार ना रख्के हैं या सही तुम्हारे नाम होडी-होडी लग रख र है है लिटॉ bonus हैशा न केय सभी लोग कैसे कैसे हो जा रहा है आज का 28 तारीख है 28 तारीक 28 तारीक है कैसा जा रहा है आज का दिन कैसे अजये कैसे रही कि बित कि Parish कि साइन्स की स्ट्रेटिजी की साक कब कहोगे तो wheel departments की स्ट्राइब सेंडिक आ wod यह वो साथ और ने निकाला है पूरा शेड्व उस तरह का कर अपको होगे तो हम निकाल और आपके भाईया पूरे दिन पूरी रात लगा के आपके लिए बना के लिए आएंगे बसाब बोलो तो लेट कहा है यार पांच बुरेट लेट है बस पांच बुरेट लेट है हुआ मुकंद है नबील है करतिका है आयूश है श्रियाश how much do you have channel मेरे जान तेरे को थोड़ी से English की जोड़त है पहले तो क्योंकि मैं समझ महीं पाया हूँ तो बोलना क्या चाह रहा है भाईया suffering क्या है भाईया ये standard है या basic है दोनों के लिए मैं आपको तयारी करवा रहा हूँ बिलकुल upper level की कि अगर अगर आपको असान आजाए जब भी आप कर लो मुश्किल आजाए जब भी आप कर लो medium आजाए जब भी आप कर लो तो आपको उस हिसाब से यहाँ पर तयारी करवाई जा रही है ठीक है शुरुआत करता है आज के इस lecture की आज हम पढ़ने वाले है यह आपकी NCRT का पहला चेप्टर है और यह मैं आपको इतनी दिनों बाद इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि मेरा यह मानना है मेरे को काफी लोग बोलते हैं कि यार शुरुआत पहले चेप्टर से करवाऊना आप शुरुआत ही बिल्कुल अलग चेप्टर से करवाते हो आप शुरुआत ही सबसे बारी चीज से करवा रहे हो मैं इनका मैं जान पूछ के शुरुआत बारी चीज से करवाता हूँ बहुत ही बारी बारी चीज़े करवा के रख देता हूं जिससे की आखरी में आके अब रियल लंबर है पॉलिनॉमियल्स है पेर अफ लीनर एक्वेशन है यह विल्कुल ऐसे आपको लगेंगे ऐसे बच्चों वाले चेप्टर की बहुत है यह तो इल्लो कर दिया यह तो आज की शुरुवात करते हैं सबसे पहले मैं आप सभी को जो आपके टेलिग्राम वाले दोस्त दोस्त नी हैं उनको बता दूं कि भाई क्लास शुरू हो गई है थोड़ा जिल्दी आ जाये करो जिससे कि हम क्लास को शुरू कर बाएं ठीक है इने डाल दिया टेलिग्राम पर में message ठीक है जी ठीक है जी भाई अगर पहली class ही miss गई हो गई है तो क्या करूँ कोई बात नहीं मेरी जान आपकी recording तो एविलेबल है ना पूरी जो playlist बना रखिया है हमारा जो चैनल है यह वाला maths वाई शोबित तिरवान इस पर आप जाओगे इस पर थीक है बहीं मैच का प्री बोर्ड अठीक में दनने की है जब शोबित आतो नंबर कमनी आने चाहे जितने बच्चे यहां पर देखते हैं एक भी नंबर कमनी आना चाहिए, क्या मेरी वास समझ में आ रही है, रगड़ो अच्छे से, अच्छे से रगड़ो, जितना प्रैक्टिस करनी हो, उतनी प्रैक्टिस करो, पर एक भी नमबर नहीं कटना चाहिए, ऐसा भी पर होएगा आपका, शुरुबात करते हैं आज के इस प्यारे से पढ़ने वाले हैं, तो शुरुबात करते हैं, शीगड़ेश करते हैं, आज के इस चैप्टर का, फुल जोश के साथ सबसे पहले लिख लेंगे, कि हमारा जो एम है, वो है, इस साल, सौ बटा सौ लेके आना, और आप सभी को पताए कि अगर शोबित भीया से आप मैस लेके आओगे, ठीक है, ठीक है, या कल मेरा एक्जाम है, अरे यार, बेस्ट ओफ लग भाई, अच्छे से दो, यार, टेंशन नहीं होना होता, मैं आपको बताता हूँ, मेरे कोटा में जब एक्जाम होते थे, तो शुरू में तो मैं बहुत टेंशन में होता था, कि यार, स इसा होना चाहिए, एक्जाम के लिए कोई तयारी करने की ज़ूरती नहीं होती, मैं इनकी बात करा हूँ, फाइनल्स की बात नहीं करा, यह जो बीच के एक्जाम हैं, आपके, प्री बोर्ड हो गए, हाफ यह लियो हो गए, असा हो गया, इतनी टेंशन नहीं होती, जाओ, जाके आपका बस यह एक तरह से टेस्ट हो रहा है, आपके प्रिपरेशन चेक हो रही है, तो देखे आने के पाथ एनलाइस जरूर करो, कि भाई कहां मेरी गलती रह गई, और उसकी एक कॉपी बना लो, उसमें लिख लो, कि भाई यह गलती रही थी, मैं कैलकुलेशन में य सिलनी मिस्टेक में यह गलती करी, इस वाले चेप्टर का यह टॉपिक हमेशा मेरे से गलत होता है, तो उस टॉपिक को मिने स्ट्रॉंग कर लिया, यह होता है, बाकी तो यार टेस्ट तो रेगुलर चलते रहे हैं, जितने जादा टेस्ट दोगे, उतना जादा आपको पता चलेगा कि मेरी औकात क्या है, मैं थोड़ा सा भारी वर्ड यूज कर रहा है, आपको पता चलेगा, आप कहां स्टैंड करते हो, इसलिए टेस्ट कभी मन छोड़ो, दो, हर टेस्ट दो, क्या मेरे बात समझ में आ रही है, भहिया, ठंड में कैसे पढ़ें, जैसे मैं पढ़ रहा हूं ऐसे आप पढ़ो भाई आज टेस्ट दे दिया मज़ा आगया बहुत बढ़िया जी नेक्स्ट आपर पर टेस्ट चल रहा होगा आपको है ना दे दिया बहुत बढ़िया तो रियल नम्मर्स चैप्टर की शुरुबात करते हैं एम है हमारा सो बटा सो इन मैज्च श हम कर रहे होंगे HCF-LCM में कुछ word problems होती हैं जिसमें बच्चे बहुत फस्त हैं आपको आज मैं उसके ऐसे टेकनीक बताने वाला हूँ जिससे कि आपके सारे word problems बहुत असानी से हो जाएंगे तो इसलिए टेंशन नहीं लेनी वो भी हो जाएगा ट्रिक है एक बहुत बढ़ होंगा उसको हम सॉल्व कर लेंगे आज की जो कक्षा है इसमें हम यह नहीं है कि हर चीज को बिल्कुल डीप में पढ़ रहे हैं हम 4-5 घंटे लगा के हर चीज को पढ़ेंगे नहीं इतना टाइम हमारे पास नहीं है कुछ वैच्छे ऐसे हो सकते हैं जो कि इस live को बिल्कु के सामने हो जाए क्लियर है मेरी बात क्लियर है मेरी बात एक बार एक बार मेरे को थमजब करके बता दो कियार मेरी आवाज अगर क्लियर आ रही है मेरा बुखड़ा एकदम साफ आपको क्लियर दिखाई दे रहा है बोर्ड आपको क्लियर दिखाई दे रहा है तो थमजब कर सारे बच्चों ने इस chapter को already पढ़ रखा होगा तो आपकी एक तरह सरी vision भी हो जाएगी ठीक है? clear है, clear है, clear है clear है, start करें, start करते है start करते हैं, देखो जी, सबसे पहला topic है आपका, prime factorization HCF LCM, इसमें से भी सबसे पहला पढ़ते हैं, जिसका नाम है prime factorization, इससे भी सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि prime number क्या होते हैं सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि prime numbers क्या होते हैं, prime numbers क्या होते हैं, prime numbers ऐसे numbers, ऐसे numbers ऐसे numbers, ऐसे numbers greater than 1 वो वाले number जो कि greater than 1 हो, 1 को हम include नहीं करेंगे इसमें, number greater than 1, which are which are divisible by one and itself खुज से और one से ही सिर्फ डिवाइड हो सकते हैं उन numbers को हम कह देते हैं prime numbers जैसे की example ले ले हम सबसे छोटा prime number जो की है two one को तो include नहीं करना बोल दिया है number greater than one तो one को include नहीं करना two, two को हम किस किस से divide कर सकते हैं two के factors क्या क्या है two को हम किस किस से divide कर सकते हैं two से divide हो जाएगा और one से होगा बस इसके अलावा कोई और number नहीं है जो इससे divide करेगा similarly अगर मैं बात करूँ आपके three की तो three को भी मैं three से और one से divide कर सकता हूँ किसे से three से और one से divide कर सकता हूँ अगर मैं इसके बाद करूँ बाद 4 की, तो 4 को मैं किस-किस से डिवाइड कर सकता हूँ, 4 को मैं 1 से कर सकता हूँ, 1 के बाद 2 से भी कर सकता हूँ, 3 से नहीं कर सकता हूँ, तो इसको हम प्राइम नमबर नहीं कहेंगे, easy-peasy, easy-peasy, इसी का जो भाई है, इसका जो फाई है, जो उल्टा भाई है, उसे हम कहते हैं composite numbers, composite numbers क्या होते हैं, composite numbers होते हैं, ऐसे number greater than one, numbers greater than one, numbers greater than one, which are not prime, इसका उल्टा है बिलकुल, 1 को तो दोनों में include नहीं करना 1 को तो दोनों में include नहीं करना तो numbers greater than 1 which are not prime are known as composite numbers मतलब की उनके 2 से ज़्यादा factors बन रहे हैं यहाँ पे factor बन रहे थे 3 और 1 यहाँ पे आप देखोगे जैसे 4 है जैसे सबसे छोटा जो आपका example है वो 4 है तो 4 के क्या-क्या factors बन रहे है 1 बन रहा है 2 बन रहा है और 4 बन रहा है तो 2 से ज़्यादा factor बन रहे है 2 से ज़्यादा factor बन रहे है तो उसे हम क्या कह देंगे उसे हम कह देंगे कि यह एक composite number है यह एक composite number है ठीक है ठीक है जी ठीक है जी easy-peasy, easy-peasy, एक और example 6, 6 को कौन कर डिवाइड कर सकता है 1 कर सकता है, 2 कर सकता है 3 कर सकता है, और 6 कर सकता है तो यह भी एक composite number हो जाएगा तो हमने सबसे पहला topic जो है जो कि यह prime factorization उसमें हमने पहले पढ़ा prime क्या होता है अब पढ़ते हैं, prime factorization क्या होता है सबसे पहले हमने पढ़ा prime क्या होता है अब हम पूरे topic को लेते हैं जो उसका नाम है, prime factorization क्या होता है prime factorization क्या होता है देखो मेरी जान factorization आपने बच्पन से सीख रखा है factorization आपने बच्पन से सीख रखा है जैसे मैं आपसे बोलू, आपको just take example दूँगा, आप समझ जाओगे, जैसे मैं आपसे बोलू, 28 का prime factorization बताओ, 28 का prime factorization बताओ, तो आपको क्या करना है, ये बनाओ, ये बनाओ, divide करना शुरू कर दो, 2 बनाओ, 2, 4 बनाओ, 2, 7 बनाओ, 14, 7 बनाओ, 7, तो इसका, अगर मैं आपसे बोलू, 28 का prime factorization क्या होगा, तो ये इंटु ये इंटु ये, 2 इंटु 2 इंटु 7, ये होगा 28 का prime factorization, ये होगा 28 का prime factorization, similarly, अगर मैं आपसे कहूँ, 54 का, 54 का prime factorization करो, तो 54 का prime factorization के लिए आपको क्या करना है, simple, 54 लो, 2, 2s are 4, 2, 7s are 14, 3, 9s are 27, 3, 3s are 9, और 3, 1s are 3, तो इसका, अगर prime factorization के बाद करो, तो वो होगा, 2 इंटु 3, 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 इ इहां, 2 इंटु 3 का, और इसको लिख सकता हूं, 2 x 3 का, 3 cm, इसका नाम prime factorization की हुआ, तो अई हमने करा, factors तो उमने निकाले, और यह जो सारे factors हैं, यह prime numbers, 2 1 prime number, 3 1 prime number, 3 1 prime number, 7 1 prime number, 7 1 prime number, 7 2 2 1 prime number, तो हम इसको इसलिए कहा जाता है, prime factorization, इसमें आपकी एक theorem भी है, NCRT की, fundamental theorem of arithmetic जो कि यह कहती है, देखो समझ में ना आए, कोई दिक्कत नहीं है उससे ऐस सच कोई बड़े कोई question नहीं बन रहे हैं, बस एक theorem में वो कहती है कि सारे composite numbers को आप product of prime लिख सकते हो fundamental theorem of arithmetic कहती है कि आप सारे composite numbers को product of prime लिख सकते हो क्या मेरे बात clear हुई, कितने बच्चे आगए आज, 8000 बच्चे, चलो ठीक है देखते हैं आखरी तक कितने बच्चे रुख पाएंगे देखते हैं आज कितने बच्चों की भीड जो है, वो निकलेगी 54 को हमने लिख दिया, ये इन्हें क्या कहा हमने, product of prime इन्हें हमने क्या कहा, product of prime कहा, क्योंकि है सारे prime numbers है, तो ये product of primes है और ये एक क्या है, ये एक composite number है वह ये composite number है, इसके बहुत सारे factors बन रहे हैं, तो composite number है तो एक composite number को हमने, एक composite number को हमने product of prime लिख दिया, इसे ही कहते है fundamental theorem of arithmetic, नहीं समझ मैं है कोई दिक्कत नहीं आता, आपको यह समझ में आना चीह, प्राइम फेक्टराइजेशन क्या होता है, प्राइम फेक्टराइजेशन होता है, कि इसका हमने ऐसे ऐसे फेक्टराइजेशन कर दिया, इसे प्राइम फेक्टराइजेशन कहते हैं, इजी पीजी, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आपसे मैं अगर कह दूँ, अगर मैं आपसे कह दूँ इसी तरह से, 1001 का प्राइम फेक्टराइजेशन करो, 1001 का प्राइम फेक्टराइजेशन करो, तो क्या आप कर पाओगे? एक हजार एक का प्राइम फेक्टराइजेशन क्या आप कर पाओगे जल्दी से करके दिखाओ थोड़ा बोर बोर चैप्टर है देखो मेरे को पता है बोर यह तो लगती है पर क्या यार CBS से ने डाला है तो करना पड़ेगा अब भाई CBS से हमारे माई बाप है अब इन्होंने बोला है कि यह पढ़ना है तो पढ़ना पड़ेगा जल्दी से एक हजार एक का करेंगे दिखाओ यार जोई बोल रहा है कि बोल रहा है बोल रही है कि अक्षिता भाग्यश्री प्लीज रिप्लाइ तो यार रिप्लाइ कर दो यार अक्षिता उस हो समझे कैसे करेंगे कैसे करेंगे कैसे करेंगे 1001 हमें देखना है किस से डिवाइड होएगा पहले तो 1001 1001 1 से होगा 1 से तो होगा यह अव्यसी बात है 2 से नहीं होगा 3 से नहीं होगा 3 3s आ 9 नहीं होगा 4 से 4 से भी नहीं होगा 5 से 5 से भी नहीं होगा 5 से डिवाइड होने कि लास में 5 या 0 होना अच्छी है 6 से भी नहीं होगा 7 से हो पाएगा, 7 से हो पाएगा, 7 1 जा 7, 3 बचे, 7 4 जा 28, 2 बचे, 7 3 जा 21, अब किस से होगा, अब 7 से तो नहीं होगा, 3 से भी नहीं होगा, 2 से तो बिलकुल नहीं हो सकता, 11 से हो सकते है, 11, 11, 13, 13, 13, 13 की बचे, सीज़ा 13 से होगा, 7 x 11 x 13, 7 x 11 x 13 यह होगया, इसका हम बात करेंगे HCF, LCM की, HCF और LCM की, देखना जी, सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले अगर हम बात करें, HCF की, HCF जो है, इसकी full form जो है, हमने बच्पन में पढ़ी थी, highest, highest common factor, highest common factor, मतलब अगर हम समझें, मतलब अगर हम समझें, मतलब कई बच्चों को नहीं समझ में आता है, तो इसलिए मतलब समझना ज़ादा जरूरी है, आप question तो कर दोगे, पर मतलब maximum लोगों को नहीं पता होता, तो मतलब क्या है, highest common factor, ultra पढ़ना शुरू करो, सबसे पहला क्या है, factor हमने करने सीख लिए, जैसे कि मानलो 6 और 8 है, 6 और 8 का में LCM निकालना है, HCF निकालना है, तो सबसे पहले हम इसके factors करेंगे, क्योंकि last में क्या लिखा है, factor लिखा है, तो 6 के factor क्या होंगे, 6 के factor क्या होंगे, 2, 3, 6, 3, 1, 3, तो 2 x 3 यह होंगे हमारे इसके factors अगर मैं बात करूँ 8 8 के factors होंगे 8 के factors होंगे 2 4s are 8 2 2s are 4 2 1s are 2 तो 2 x 2 2 यह होगा आपका 8 के factors common कौन सा है common कौन सा है common कौन सा है 2 है 2 common है दोनों में बाइ factor निकाले factor निकाले common करा common करा common क्या है 2 है दोनों में common क्या है 2 है highest भी क्या है जब a की common है तो यह ही highest है तो यहां पे हम यह देख सकते है कि इसका hcf जो होगा वो होगा two क्या करा मैने क्या करा मैने क्या करा मैने कि मैंने इसके factors निकाले उसमें देखा common factor कौन सा है तू है और highest निकालना था highest भी two ही रहेगा येक ही common है तो वही highest होगा भई हमारे पास ये की number है और हम से पूछै highest क्या होगा तो वही तो number highest होगा तो two हमारा answer हो गया है इसका HCF ठीक है ये बात हमें समझ में आ गई तो basically हमें क्या करना है हमें common लेना है जो भी चीज common लिख रही है उसको हम answer में लिख देंगे जो भी चीज हमें common लिख रही है वो हमें बहार लेना है देखो जैसे की मैं आपको एक और example दो six और nine six और nine का LCM हमें निकालना है HCF हमें निकालना है मैं बार बार LCM बोल देता हूँ क्या है को move एप चड़ा हुआ है HCF निकालना है सबसे पहले अभी हम HCF पढ़ रहे हैं इसका LCF निकालो तो six के factors क्या हो गए two into three nine के क्या हो गए three into three became three three's a nine three three's a nine three बंग दा three common क्या दिख रहे है three common दिख रहे है HCF क्या होगा जो common दिख रहे है उसको बहार निकालो highest common factor highest common factor हिंदी में बोला जाए तो ऐसा कौन सा सबसे बड़ा नंबर है जो इन दोनों को डिवाइड कर देगा हिंदी में बोला जाए तो सबसे बड़ा नंबर सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर दे इन दोनों को डिवाइड कर दे तो सबसे बड़ा नमबर जो इन दोनों को डिवाइड कर दे उसे हम कहते हैं उसे हम कहते हैं HCF उसे हम कहते हैं HCF Got it? Got it? समझ गए? समझ गए? समझ गए? समझ गए? Easy पीजी है, easy पीजी है अभी हम और भारी questions भी करेंगे पहले मैं आपको basic basic से समझा दू ठीक है, एक बार मैं recap करवा रहा हूँ बस आपको अब अगर हम बात करें LCM की LCM की LCM, LCM, LCM को हमने क्या कहा था? Least Common Multiple LCM की full form होती है Least common multiple इसको भी पीछे से पढ़ना शुरू करते हैं पीछे से पढ़ना शुरू करते हैं हमें simple, जो हमने पीछे Example या था कौन-कौन सा लिया था हमने च्हे और eight कर लिया था यहाँ पर भी छे और out ले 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 लेते हैं छे और eight ले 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 लिए पीछे से पढ़ना शुरू कर रहे हैं तो पीछे से आया multiple, multiple क्या होता है, multiple मतलब इसकी table, multiple मतलब इसकी table, multiple मतलब इसकी table, multiple, multiple हो रहा है, 6 बंजा 6, 6 दूनी 12, 6 3 जा 18, 6 4 जा 24, 6 5 जा 30, 6 6 जा 36, 6 7 जा 42, ऐसे करके आगे बन गए, ठीक है, 8 का लिखे, 8 बंजा 8, 8 दूनी 16, 8 3 जा 24, आगे बताओ, 8 3 जा 24, 8 4 जा 32, 8 5 जा 40, 8 6 जा 48, ऐसे करके आप आगे बढ़ोगे, ठीक है, तो आपने multiple देखा, multiple में आपको देखना है, common कौन से आ रहे हैं, common हमें कौन से देख रहे हैं, हमें यहाँ पे देखो, कौन से common देख रहे हैं, 6, 6 इसमें नहीं है, 12, 12 इसमें नहीं है, 18, 18 इसमें नहीं है, 24 इसमें है, और इसमें भी है, 30, 30 इसमें नहीं है, 36, 36 इसमें नहीं है, 42 इसमें नहीं है, आगे बढ़ते रहेंगे तो शायद दिखें, और common में भी सबसे छोटा, तो सबसे छोटा common तो 24 ही मिल रहा है, तो LCM हो होता है वो मैं आपको बता रहा हूं तो concept यह है कि multiple जो हैं जो आपके multiple होते हैं उन में से common देखो और सबसे छोटा common देखो multiple में से सबसे छोटा वाला common जो होगा वो हमारा LCM होगा यह concept है यह concept है इससे हम सवाल नहीं करेंगे ऐसे हम बार-बार सवाल नहीं करेंगे, आपको कौन सेब्स बता रहा हूं, सवाल कैसे करेंगे हों, आपको बताऊंगा अभी आगे, तो least common multiple जो होता है, वो होता है आपका LCM, ठीक है, least common multiple क्या होता है, यह होता है, यह होता है आपका LCM, अब जो हमें topic पढ़ना है यह तो मैंने आपको simple बताया कि भाई HCF-LCM होता क्या है अब जो हमें topic पढ़ना है वो है जो topic हमारा है syllabus में हमने तीन topic पढ़े थे तीनो topic को अब हम मिला रहे हैं सबसे पहले हमने पढ़ा थे प्राइम फेक्टराईजेशन क्या होता है फिर हमने पढ़ा LCM क्या होता है फिर हमने पढ़ा HCF क्या होता है अब हम तीनों को combine करके पढ़ रहे है HCF-LCM बाई प्राइम फेक्टराईजेशन HCF और LCM बाई प्राइम फेक्टराईजेशन यह अब हमें पढ़ना है ठीक है हाई हनसिका तुम यहाँ हो तो बताओ अभिशेक हनसिका को पूछ रहा है हनसिका बता दो अगर यहाँ हो तो एक बार रिप्लाय कर दो अब हमें क्या करना है HCF-LCM बताना है बाई प्राइम फेक्टराइजेशन तो जैसे कि मैं आपको एक example देता हूँ आपको निकालना है HCF and LCM of Find HCF and LCM of 16 and 18 Find HCF and LCM of 16 and 18 तो आपको अगर यह निकालना है तो आप क्या करोगे मैं आपको बताता हूँ तो आपको अगर यह निकालना है 16 and 18 और एक और लिखूँ, 6-8 वाला हमने कर लिया, 16 and 18, आओ आपको HCF और LCM निकालना है इसका, तो देखो सबसे पहले तो प्राइम फेक्टराइजेशन करो, तो 16 का प्राइम फेक्टराइजेशन अगर हम करें, तो 2-8 जा 16, 2-4 जा 8, 2-2 जा 4, 2-1 जा 2, तो 2 इंटू 2 तो 2 इंटू 3 इंटू 3, 2 इंटू 3 इंटू 3, मतलब 2 इंटू 3 का स्क्वेर, 2 इंटू 3 का स्क्वेर, अगर आपसे बोल दे, अगर आपसे बोल दे, HCF निकालो, तो HCF होगा, common निकालो, common क्या दिख रहा है, दोनों में common क्या दिख रहा है, दो common दिख रहा है, यह हमारा HCF होगार दो कोमन दिख रहे है यह हमारा HCF होगा आप से बोल दे LCM निकालो तो LCM का आपका काम क्या रहेगा कि जो भी और धियां से सुनना अगर आप यह चीज समझ गए तो आगे वाले questions कर लोगे, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कैसे आपको prime factorization से करना है सवाल, तो prime factorization से अगर आपको सवाल करना है HCF के लिए तो, जो भी common दिख रहा है उसको लिख दो, 2 common दिख रहा था दोनों में लिख दिया, अगर यहाँ पर into 3 भी होता अगर यहाँ पर माल लो एंटो 3 भी होता यहाँ पर माल लो into 3 भी होता तो मेरेको एक 3 भी common दिख रहा है तो मैं 2 into 3, 6 लिख देता है HCF पर 3 नहीं दिख रहा, तो यहाँ पर सिर्फ 2 दिख रहा है 2 लिखेंगे ठीक है, अब मैं अगर आपसे बात करूँ LCM आपको निकालना है LCM के लिए पहला काम है आपका जो भी different digits दिख रही है वो लिख दो और उनकी क्या highest power आपको possible है जो highest power यहाँ पे दिख रही है वो लिख दो 2 की highest power क्या दिख रही है आपे यहाँ पे highest power 1 है और यहाँ पे highest power 4 है 4 is the highest power 3 की is power हमें क्या दिख रही है यहाँ पे यहाँ पे 2 है और यहाँ पे 3 की power 0 है इसको आप लिख सकते हो नहीं है यहाँ पे 3 की power 0 तो हमें दिख रहा है यहाँ यहाँ पे 3 की is power 2 है तो यह हमारा answer होगा यह हमारा answer होगा 2 की power 4 into 3 square is your answer ठीक है? कि आपको ये देखना है कौन सा common दिख रहा है common लिख दिया LCM के लिए जो different different दिख रही है पहले वो लिख दो और highest power जो हमें मिल रही है वो यहाँ पर power में चड़ा दो power मतलब exponent होता है इसको हम exponent कहते हैं इसको हम exponent कहते हैं Got it Got it समझ गए बहिए स्लेबर्स कैसे जल्दी complete करें जैसे करवा रहा हूं ऐसे कर ले 8.6 के बच्चे बढ़ गए शुरुवात में 8000 के देखते हैं चलो आज तो बढ़ रहे हैं देखते हैं देखते हैं कितनी भीड छटेगी आज easy देखो यार easy chapter है आप मैंसे maximum बच्चों ने कर रहा है मैंने को पता है बट फिर भी मैं आपका revision करवा रहा हूं जल्दी जल्दी अल्दी करते हैं आगे बढ़ते हैं अब हम कुछ सवाल कर लेंगे जैसे कि यह आपको दे दिया 2020 का सवाल है आपके CBSC का ठीक है CBSC देखो पहले CBSC पूछती थी यह सवाल कि यह दो नंबर दे दिये इसके HCF निकालो इसके LCM निकालो CBSC ने देखा कि यार बच्चे तो ट्यूशन पढ़ने लग गए बच्चे तो यूट्यूबर से पढ़ने लग गए बच्चे तो भाई बहुत दिमाग वाले हो गए तो डारेक्ट तो नहीं पूछूँगी क्या करूँगी थोड़ा सा गुमा के पूछूँगी तो थोड़ा सा गुमा के उसने ऐसे पूछा होना ऐसे ही है जैसे मैंने पिछले करवाए बट यहां पे कुछ और चीज़ इन्होंने पूछ ली तो पहले वो क्या करती थी पहले डारेक्ट बोलती थी 196 का प्राइम फेक्टरिजेशन कर दो अब यह बोल रही है जब तुम इसका प्राइम फेक्टरिजेशन करोगे तो prime factorization के बाद जो exponent बनेंगे उसका sum बताओ prime factorization के बाद exponent बनेंगे उसका sum बताओ तो हमने कहा रे भाई तुमने किया दिमाग लगाया इतनी असान problem को थोड़ा बड़ा बनाने के लिए तुमने क्या कर दिया ये 196 का करना है prime factorization तो पहले prime factorization कर लेते हैं तो 2, 9 जा 18 2, 8 जा 16 2, 4 जा 8 2, 4 जा 8 2, 9 जा 18 सही कर रहा हूं ठीक है फिर इसके बाद अगर मैं बात करूं 7 7 जा 49 7, 1 जा 7 तो आप यह देख सकते हो 196 का जो prime factorization है वो है 2 into 2 into 7 7 into 7 तो यह बन गया 2 का power 2 into 7 की power में 2 हमसे क्या पूचा है क्या हमसे prime factorization पूचा है ना ना इन्होंने बोला है sum of exponents तो exponents क्या क्या दिख रहे हैं एक तो हमें 2 दिख रहे है तो sum of exponents क्या है sum of exponents क्या होंगे exponents का sum कर दो sum of exponents होंगे 2 plus 2 equal to 4 यह बोला इसने तो है कुछ सवाल कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है बस थोड़ा सा क्या कर दिया इन्होंने का बच्चे को थोड़ा सा रहा confuse करते है वा यार बहुत confuse कर दिया हम तो डर गए भई यह कुछ भी नहीं था है easy busy है easy busy ऐसी यह 2012 का सवाल करो अच्चे यह तो मेरे को आपको करवाना है यह 6 की पावर N है यहापे यहापे लिखा है 6 की पावर में N देखो यह सवाल आपको समझना पड़ेगा यह सवाल थोड़ा मतलब CBS यह सवाल पूछ लेती है हमें चेक करना है क्या 6 की पावर N जो है जब मैं 6 की पावर में N को खोलूँगा तो खोलने के बाद क्या यह end में 0 लाएगा मालो मैंने 6 की पावर में N है N की value 1 हो सकते है 2 हो सकते 3 हो सकते 4 हो सकते कुछ भी क्या कोई भी end की value के लिए क्या यह end में 0 लाएगा वही कोई भी number आएगा, माल लो आगया number 6, 9, 8, 7 तो क्या end में यहाँ पे 0 आजाएगा? क्या यहाँ पे 0 possible है? यह हमसे पूछ रहा है तो जब भी आपको check करना हो कि end में 0 आएगा ही नहीं आएगा simple सा concept है simple सा concept है, जब भी हमें check करना हो end में 0 आएगा, नहीं आएगा end में 0 के लिए check करो check करो कि क्या prime factorization में क्या prime factorization में 2 and 5 2 and 5 both है क्या, अगर 2 और 5 हमें दोनों मिल रहे है अगर 2 और 5 हमें दोनों मिल रहे है prime factorization में, तो मैं कह दूँगा 2 और 5 दोनों मिलने चाहिए, खाली एक से काम नि बनेगा 2 and 5, both की बात कर रहा हूँ कि अगर मैं इसका prime factorization करूँ और उसमें मिलने को 2 और 5 दोनों मिल जाएंगे, अगर दोनों मिल जाएंगे तो मैं कह दूँगा कि हांजी end में 0 आएगा, यह concept है, यह concept है, इसको आप और detail में अच्छे से 11 वी में पढ़ोगे, अभी आपको इसको बेसिक सा समझा दिया, ठीक है, यह इसका concept है, भाई किसी का मन नहीं करता, किसी का मन नहीं करता पढ़नेगा, पर क्या जरूरी है, करना पड़ेगा, मेरा मन करता है, नहीं करता है, आपका मन करता है, किसी का मन नहीं करता पढ़नेगा, पर क्या जरूरी है, करना पड़ेगा, नहीं तो और क्या करोगे, बताओ, भाई ऐसा तो तो हमें करना पड़ेगा, पढ़ाही करनी पड़ेगी, पढ़ाही करने के बाद कुछ अपना जॉब या कुछ बिजनस करना पड़ेगा, तई आगे भढ़ पाओगे, घर आपके पास है बहुआ कोई टेंशन नहीं है, जीवन बहुत बड़ी आफ है तो क्या पढ़ना होता तो आदिवासी लोग का पढ़ते हैं पर हम इस समाज में आ चुक है जिसमें की पैसो की जरूत है जिसमें कि आपको अगर कुछ भी चीज करनी है तो आपको educated होना चाहिए पहली बात और दूसरी बात आपके जेम में थो वॉफिस जानेगा नहीं करता ना तब वी जाते हुए क्योंकि उनको तुमारे फ्यूचर की पड़ी है उन skill कए प्यूचर की पडियर किसका मं करता है में जाकर काम करने ने का बहुत से रोजडर सुनने का रोज इसकी глав अश बोज फील नहीं होता कि यार क्या है पड़ाई तो कर रहे हैं क्या है पापा लातो रहे हैं पैसे क्या है मम्मी कमातो रहे हैं पैसे जिस दिन वो बोज फील होना शुरू हो जाएगा तो अपने आप हर चीज का मन कर जाएगा अब हमें वो बोज फील नहीं होता है पाप अम्मी के उपर एक बहुत बड़ी responsibility है तभी वो रोज उठके जाते हैं office तभी वो रोज उठके जाते हैं अपने काम पे किसी का मन नहीं करता है काम करने का किसका मन करता है? सबका मन करता है उठाओ बाई सुबह उठो, सुबह उठने का अधनाम से नेट्फिक्स देखो, पूरे दिन सो, खाना पीना करो, घुम के आओ पूरे दिन भाई सा बस ऐश करो सबका मन यही करता है किसका मन नहीं करेगा यह काम करने का बट क्या है? रिस्पॉंसिबिलिटी है, करना पड़ेगा? शुरू करते हैं तो कॉंसेप्ट यह है मेरी जान कि आगर आपको किसी भी डिजिट को end में 0 लाना है किसी भी नंबर के end में 0 लाना है तो वो end होना चाहिए तो उसके प्राइम फेक्टराइजेशन में होना चाहिए 2 और 5 दोनो मतलब कि जैसे मालो मैं 6 की पावर में n का प्राइम फेक्टराइजेशन करूँ 6 का प्राइम फेक्टराइजेशन करूँगा तो 2 3 जा 6, 3 बन जा 3 तो यह बन जाएगा 2 इंटू 3 की पावर में n मालो n बराबर में 1 ले रहा हूँ n बराबर 1 मिलब 6 की पावर 1 मतलब 2 इंटू 3 की पावर में 1 क्या यहाँ पे मेरेको 5 दिख रहा है 2 तो मेरेको दिख रहा है पर मेरेको 5 दिख रहा है नहीं दिख रहा यहाँ पर 5 नहीं दिख रहा चलो n की value 2 ले लेते हैं n की value 2 ले ली तो 6 की power में 2 मतलब 2 into 3 की power में 2 मतलब मैं इसको लिख सकता हूँ 2 into 3 भाई किसी की power में 2 मतलब इसको दो बार लिख दो 2 into 3 into 2 into 3 क्या मेरेको इसमें कहीं 5 दिख रहा है नहीं दिख रहा 2 तो दिख रहा है पर 5 भी दिखना चाहिए बोथ की बात हुई है यहां भी नहीं दिख रहा मेरेको n बराबर 3 लेने पर दिख रहा है क्या मेरेको 6 की पावर में 3 तो वह बन्जाएगा 2 x 3 की पावर में 3 तो मतलब 2 x 3 x 2 x 3 x 2 x 3 भाई A cube क्या होता है A cube होता है A x A x A A को तीन बार लिख दिया तो ऐसी हमने क्या करा 2 x 3 को तीन बार लिख दिया अब भी मेरे को कहीं 5 नहीं दिख रहा तो यहाँ पे भी नहीं दिख रहा इसी तरह से मैं 6 की पावर में 4 लूँगा तो बन जाएगा 2 x 3 की पावर में 4 मतलब मैं क्या कर रहा हूँ 2 x 3 को 4 बार लिख रहा हूँ ऐसी बार 4 बार लिख रहा हूँ कितनी बार 4 बार लिख रहा हूँ चार बार लिख लूँ, पाँच बार लिख लूँ, छे बार लिख लूँ, कहीं पे भी 5 तो मेरे को दिखी नहीं रहा हर जगे बस 2 x 3, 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 2 x 3 ऐसे चलता रहे गए तो आगे, 5 तो कहीं आएगा ही नहीं, अगर मैं यहाँ पे यह 6 की पावर 1000 भी ले लूँ, तो 1000 में भी यह 2 x 3 की पावर में 1000 बन रहा है, मतलब कि 2 x 3 जो है, यह 1000 बार चलेगा, 2 x 3, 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 2 x 3 ऐसे 1000 बार चलेगा, उसमें भी कहीं 5 नहीं आएगा, तो अगर मैं यहाँ पे 6 की पावर में n ले लूँ, n की वेल्यूँ, आप कुछ भी लिख ल 2 तो दिख रहा था मेरे को, पर 5 नहीं दिख रहा था, 5 नहीं दिख रहा, तो मैं कह दूँगा, तो hence, यहाँ से मैं कह दूँगा, hence, hence, 6 की पावर में n, cannot end with 0, cannot end with 0, तो CBSC ने 2012 में सवाल पूछा था, उसने 6 की पावर n पूछ लिया, अगर आपके पेपर में सवाल आगा, यहाँ बोलेगा, बताओ, 7 की पावर में n, यह मालो, 14 की पावर में n, क्या यह end कर सकता है, तो इसका प्राइम अटराइशन करने तो, 14, 2, 7 जा 14, 7 बन जा 7, तो यह बनेगा 2 इंटू 7 की पावर में n, 1 लूँगा, तो बनेगा 2 इंटू 7, 2 लूँगा, तो 2 इंटू 7, 2 2 इंटू 7, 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 दू 7, 2 इंटू 7, 10 अटाइमस चलेगा, उसमे भी कई 5 नहीं दिख रहा, तो हम क्या देंगे no, 14 की पावर में n भी cannot end with 0, cannot end with 0, end with 0, तो दो और पांच दो ने होने चाहिए दो और पांच दो ने होने चाहिए गॉट इट शब आशे 9000 बच्चे आगए भाईया ये कितने नंबर का सवाल है पतानियार ठीक है? एक बच्चा बोल रहा है कि भाईया अगर इनकी वैलिफ जीलो रख दो तो मेरी जान यहाँ पर बोला नेचूरल नंबर तो 1 से शुरू होते है 1, 2, 3, 4 नेचूरल नंबर तो शुरू ही 1 से होते है 1, 2, 3, 4 ऐसे तो NK value 0 तो बोला ही नहीं नहीं, question भी नहीं है NK value 0 तो तो कैसे मान रहा है बोला N is a natural number, ठीक है, तो इस तरह के आपके सवाल इस तरह के सवाल आपको दिख सकते हैं इस तरह के सवाल भी आपको दिख सकते हैं एक यह सवाल है, जो आपको CBSE में पूछा गया है, हाँ, 2015 में यह आपका शायद NCRT का भी सवाल है CBSE को ऐसे सवाल पूछने बहुत असान अच्छे लगते हैं पूछ रहा है, बताओ, why this and this are composite numbers बताओ, क्यों यह composite number है, पहले तो बताओ, composite number क्या होते हैं composite number वो होते हैं, number greater than one, numbers greater than one numbers greater than one, which are not prime, which are not prime मतलब की, मतलब की और क्या बोलें, जिसके दो से ज़्यादा factors हो वो दो कौन कौन से, वो दो भी वो वाल है, one and itself जिसके one and itself से ज़्यादा factor हो, दो भी कौन से, one and itself तो one and itself से, ज़्यादा अगर factor हमें दिख रहे हैं, one and itself से ज़्यादा अगर हमें factor दिख रहे हैं, तो हम कह देंगे, कि वो एक composite number होगा, तो इसको खोल लें, तो 7 into 11 into 13 plus 13, यह दिया है पहला, 7 into 11 into 11 into 13, कुछ ऐसा दिया है आपको होगे, 7 into 11 into 13, प्लस 13, यह दिया है, इसमें से 13 common ले लू, अगर मैं, 13 common ले लू, तो बन रहा है, 7 into 11 plus 1, बहिए 13 common ले लिया, 13 common ले लिया, तो 13 into 7 into 11 प्लस 1, तो यह दिया है, 13 into 77 plus 1, तो यह दिया है, तो आप यह देख सकते हैं, यह जो number इन्होंने दिया है, यह जो number इन्होंने दिया है, इसके one in itself से ज़्यादा factors है, भाई, one है, one तो है, itself भी कोई हो सकता है, और 13 भी है, यह 78 भी है, भाई, 13 into 78 अगर मैं कर दूं, मालों यहाँ पर 38 into 13 into 78 कर दूं, 8, 3 is a 24, 7, 3 is a 21, और 2, 23 into, यह 8, यह 7, तो यह बन रहा है 4, 8, 9, 10, 11, 7, 8, 9, 10, 1000, 1000, 1000, 1000, 14, तो हम यह कह सकते हैं, हम यह कह सकते है, एक हजार चौदा है, यह किस से बना है, यह 13 into 78 से बना है, मतलब 13 और 78 भी इसके factors हैं, तो एक हजार चौदा के, एक हजार चौदा जो है, it has, it has, more factors, more factors, than 1 and itself, वही 1 तो होगा इसका factor, और यह खुद भी होगा, और 13 भी दिख रहा है, और 78 भी दिख रहा है, तो इसके तो टोटल अब यह तक हमें 4 दिख गए, तो 1 and itself के अलावा, 1 and itself के अलावा, 1 and itself के अलावा, इसकी more factors हैं, तो it has more factors than 1 and itself, therefore it is a composite number, therefore it is a composite number, therefore it is a composite number, तो basic सी चीज है कि आपको composite number की definition पता होनी चीज है, बिसिक सी चीज है, आपको composite number की definition पता होनी चीज है, भाईया मैं class 8th का student हूँ और मेरे को पढ़ने में मजा आ रहा है, वायर, ahead of time, ठीक है, हाँ 1009 बन रहा है, क्या बन रहा है, घलत कर दिया कि मैंने, 13 into 78, 13 into 78, 8, 3, 24, 7, 8, 21, 21, और 2, 23, और 8, और 7, तो 4, 8, 9, 11, 7, 8, 9, 10, सही तो है 1014, ठीक है, भाईया एक बार वापस समझा तो देखो, composite number ऐसे number होते हैं, जिसके जो factors होंगे, वो one and itself से और ज्यादा होंगे, मतलब कि जैसे 4 है, तो 4 के factors क्या क्या है, 1 है, और 4 है, और भी कोई है जो इसको divide कर देगा, 2 इसको divide कर देगा, तो मतलब one and itself, one and itself, one and itself से ज्यादा factors हैं, तो हम इसे क्या कहेंगे, composite number कहेंगे, तो 1014 जो है, 1014 जो है, इसके factors, एक तो यह 1 से divide हो जाएगा, एक यह 1014 से भी divide हो जाएगा, और हम यह देख रहे हैं, यह 13 से भी divide हो जाएगा, क्योंकि 13 into 78 करके यह बना, भाई, 1014 जो है, वो 13 into 78 करके बना, मतलब यह 13 से भी divide हो जाएगा, यह 78 से भी divide हो जाएगा, यह तो two से भी divide हो जाएगा मतलब की one and itself इससे ज़ादा factors इसको दिख रहे हैं इससे ज़ादा factors इसके दिख रहे हैं इसलिए हम कह देंगे कि यह एक composite number है Got it? Got it? ठीक है? ठीक है? अब अगर हम बात करें, दूसरे वाले का बस बिल्कुल इसी तरह से आफको दूसरा वाला करना है दूसरे वाला करना है इसमें क्या करोगे? आफ five comma ले लोगे कुछ बड़ा सा number बनेगा, बड़ा सा number बनने के बाद बड़ा सा number बनने कीके आपको देखना है वो ने इटसेल से जादा फेक्टर दिख रहे हैं दिख रहे हैं तो यस इट फादव से अ सेकेंड वाला बिलकुल इसी तरह से से बिलकुल ही सी तरह से हमगार कि आपका सेंड वाला सेहें अब बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, The Ratio of HCF and LCM, LCM upon HCF निकालना है किस-किस का? Least Composite, Least Composite मतब सबसे छोटा composite number कौन सा है? पता हो, सबसे छोटा composite number, 4 है, Least Composite क्या है? 4 है, और सबसे छोटा Prime Number कौन सा है? Least Prime Number कौन सा है? सबसे छोटा Prime Number दुनिया का कौन सा है? 2 है, तो मेरे को LCM upon HCF निकालना है, LCM upon HCF निकालना है, किस-किस का? 4 और 2 का, 4 और 2 का, LCM upon HCF निकालना है, 4 और 2 का LCM upon HCF निकालना है, बताओ जी क्या होगा? 4 और 2 का LCM क्या होगा? और 402 का HCF क्या होगा उसका ratio निकानना है तो 2021 में इन्होंने क्या कहा कि भाई डारेक्ट नहीं पूछूंगा मैं कि 4 और 4 और 2 का LCM निकालो नहीं मैं इनको बोलूँगा smallest composite फिर मैं कहूंगा smallest prime फिर मैं कहूंगा उसका ratio निकालो तो यहाँ पर अगर किसी बच्चे को prime number नहीं आ दोंगे तो बच्चा फच जाएगा तो बस इस्तनी सी बात है कि आपको concept सारे पता होने चीए composite क्या होता है, prime क्या होता है, rational क्या होता है irrational क्या होता है, real क्या होता है, natural number क्या होता है यहाँ पर बोल सकता था smallest natural number का निका दो तो आपको पता हो ना चीए natural numbers का उन से होते हैं, whole numbers का उन से होते हैं integers क्या होते हैं, यह सारी चीज़े हैं जो आपके चेक कर लेते हैं, मतलब अब जो आगे वाले आपके CBSC में questions आते हैं कुछ नहीं है, question में कुछ अलग है, नहीं है पड़तो हम वो ही रहे हैं, जो LCM, HCF है, बट, थोड़ा सा गुमा दिया आप अस question में, जिसको HCF नहीं पता होगा जिसको least composite नहीं पता होगा वो बंदा भश जाएगा तो LCM, HCF निकालें 4 और 2 का LCM बताओ तो देखो, या तो आप थोड़ा दिमाग लाओगे तो जल्दी भी निकल जाएगा वनना जैसे मैंने बताएगा वैसे निकाल दो तो 2, 2 जा 4, 2 बंदा 2 2 बंदा 2, तो 4 जो होगा 4 को आप लिख सकते हो, 2 into 2 मतलब 2 square, और 2 को आप लिख सकते हो 2, 2 को तो 2 ही लिखोगे, ठीक है तो ये 2 के power में बने है HCF अगर मैं निकालूँ है HCF का मतलब सबसे पहले मैं HCF निकालता हूँ हमेशा क्यूकि इसका मालता होता है common ले लो तो common मेरे को क्या दिख रहा है 2, तो 2 common है LCM क्या होता है LCM क्या होता है, LCM होता है जो भी तुमें अलग-अलग यूनीक नंबर दिख रहे हैं, पहले तो वो लिख लो, मेरे को यूनीक में सिर्फ 2 ही दिख रहा है, हाइएस पावर क्या है उसकी 2 दिख रही है, तो 2 के बावर में 2, तो 2 के बावर में 2 अपाउन 2, इस 2 इस 2 बन, यह हमारा फॉर है, थीक है, थीक है, इजी पीजी, तो यह आपके CBSC के सवाल है, मैं यह मत सोच हो, कि मैं बहुत असान सवाल करवा रहा हैं, जान पूछए, नहीं नहीं, इसमें सवाल यह से को बन रहे हैं CBSC के, वरना क्या होगा, वरना वो देंगे ऐसे, वरना हो देंगे ऐसे word problems जो कि हम आगे करेंगे बस यह एक छोटा सवार सवाल करेंगे हम 2019 का सवाल है यह करेंगे इसके बाद हम word problems पहेंगे मैं चाहता हूँ कि आपको मैं maximum जो भी सवाल CBSC पूछता है न वो सारे बता दू तो इससे क्या होगा कि आपको दिक्कत नहीं आएगी CBSC maximum इसी तरह के सवाल पूछेगा तो आपको idea पढ़ीगा कि अच्छे LCF LCM से यह पूछेगा या तो यह पूछेगा या word problem पूछेगा word problem CBSC को बहुत पसंद है आजकल CBSC बहुत ज़्यादा पूछेगे 2019 का सवाल है तो word problems का भी मैं आपको तरीका पताऊंगा पहले आप यह वाला करो इसमें एक सेगेंड यह मैंने आधा-धा लिख रखा एक सेगेंड एक सेगेंड एक सेगेंड एक सेगेंड यह question थोड़ा आधा लिखा हुआ है वो जब मैं PPT बना रहा था ना सक्वेवज में देखना था ये है एक्स का स्क्वेवर यcción स्क्वेवय ER Xique है एक्सक्वेवर वाई स्क्वेवर और एक्सवाई क्यूभ ये है भाई का यह आपका कुश्चन जल्दी कर गार सको खाल से हैं करो तरा कि आप सभी को एक चीज दिखा हूं एक और कितने बच्चे हैं 8700 बच्चे हैं मैंने पिछली कौन सी क्लास में बताया था कि हम एक सौंग निकानने वाले हैं तो एक फोटो दिखाता हूं मैं आप सभी को आगे मत लीक नहीं हो नहीं चीए फोटो ठीक है बस अपने तक ठीक है ओर किसी को नहीं दिखनी चीए और किसी के तक नहीं जानी चीए मैं आपको दिखाता हूं ना लीक नहीं और यह थे थेको देखो दिख रहा है थोड़ा सा exposure बढ़ रहा है शायद photo में यह recording चल रही है आपके गाने की कुछ ही दिनों में आपको मिल जाया है का गाना बहुत ही तकड़ा ऐसे मतलब जो शीला गाना हम बना रहे हैं एक दिखो एक और यह photo यह जो दो बंदे हैं इन दोनों ने lyrics लिखा है इन दोनों ने गाया गाना तो यह भी है साथ में ठीक है तो यह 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 मैंने आप सभी को थोड़ी सी जलक दिखाई यह मैं सोच आप इस्टाग्राम पर पोस्ट कर तो और बच्चे भी देख लें बट अभी exclusive सिर्फ आप स बैठते हैं सिर्फ उनके लिए exclusive है और किसी के लिए लिए दोस्ताओं लीक नहीं हो का तुमने स्क्रीन शॉट ले लिया गलत कर रहे हो गलत कर रहे हो अब से फिर मैं तुम्हें बताओं नहीं अब कटी है कटी है तुम्हें तो मैं तो सीक्रेट बताता हूं जो मैंने कहीं और बताया नहीं बताया ना सिर्फ तुम्हें बताया तु तो दो positive integer है, A and B, A को हमने लिख दिया, A को हमने लिख दिया, A को हमने लिख दिया, X square, Y square, B को हमने लिख दिया, XY cube, X and YR prime numbers find LCM of A and B, LCM of A and B, निकालना है, यार, मतला कुछ हैज में, या मैं बोल रखा है, X and YR prime number क्यों, क्योंकि इससे आपको पता चल जाए कि भाई, हाँ, prime factorize जाए, prime factorization है, prime numbers यह जरूरी था लिखना, जिससे हमें पता चल गया, यह prime factorization कर रखी है, prime factorization कर रखी है, तो देखो, LCM निकालना है, LCM के लिए क्या करते हैं, जो जो अलग-अलग चीजे दिख रही हैं, वो लिख लो, X दिख रहा है, Y दिख रहा है, dot मतला multiply होता है, X की highest power क्या available है 2 दिख रही है तो 2 लिख दो Y की highest power क्या available है 3 दिख रही है तो 3 लिख लो यह हमारा LCM होगा X square Y cube It is your LCM ठीक है ठीक है भाईया जब girlfriend की pic दिखाओगे तो screenshot लूँगा पेटा मैं दिखाओँगा ही नहीं तुमने तुमने अपने पैर पे आज खुद कुलाडी मारी है मैं तुमने अपना समझ के चीजे दिखाता था मैं तुमने अपना समझ के सारी चीजें यहाँ पे leak करता था पर तुमने आज मकारी करी है मेरे साथ अब तुम्हें जो आगे मेरे कोचीज़े दिखा नीती हो भी नहीं दिखाऊंगा रुको तुम्हें जितने भी सीक्रेट्स थे वो सब बताने वाला था मैं आगे पर तुमने क्या करी मेरे साथ गदारी करी है तुमने स्क्रीम्शोट ले लिया आज अब मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा नराज हो गया आज होगी आज होगी दराज हो गया अब होगी कोगरो जिसको मारेगा हो गया बहुत अब होगी कोगरो जिसको मारेगा आज होगी नराज हो गया वेटा तो देखो अब हम बात करते हैं वेटा अब नहीं बताऊंगा मैं अब मैं बताऊंगा ही नी, मैं तो बताने वाला था तुम्हें भावी का नाम, पर अब मैं बताऊंगा ही नी, क्योंकि तुमने क्या करते हो, तुम स्क्रीशोट ले लेते हो, मैं बताऊंगा ही नी, तुमने अपनी पैर पे कुलाड़ी मारी है आज, तुम्हें बताने वाला को याद रखनी है गिवन से गिवन से बड़ा निकालना है अब आप समझ लो बस मैं लिख रहा हूं आपके सामने ठीक है अब समझ लो आपको समझ में आएगा मैं क्या लिख रहा हूं गिवन से बड़ा निकानना है तो LCM और given से छोटी value निकाननी है छोटी value निकाननी है तो HCF क्या लिख दिया भया आपने अभी बताऊंगा क्या लिख दिया भया आपने अभी बताऊंगा question को देखोगे, जैसे ही question देखोगे समझ जाओगे question में बहुत बच्चों को यह दिक्कत आती है भया यार पता नहीं चलता कब HCF चाहिए कब LCM चाहिए HCF के question में LCM लिखाता हूँ LCM के question में HCF लिखाता हूँ भया मेरे को तो पता ही नहीं चलता show with भया कि छोट easy trick है इसको यह उसकर लेना किया trick है देख लो तो तो कि सारे कह रहे बहुत स्क्रिंशॉट डिलीट कर रहा हूं अब तो रुको बेटा तुम अब गए तुम है अब गए तुम है अब गए तुम सब लोग सब लोग सॉरी स्पैम करो अब मैं सॉरी मांगूं गई नी तुमने तो समने स्क्रींशोट ले लिया ना तुमने सबसे बड़ एकलती यह करी है तो देखो given values से अगर बड़ी value निकान ली है तो LCM लेंगे, LCM में least आता है तो बड़े में least निकालोगे छोटे के लिए highest निकालोगे, तो इस तरह से याद कर लो, बड़ा निकान ला है तो least निकालेंगे और छोटी value निकाली है तो HCF निकाल लेंगे, क्या बोल रहे हैं यह बड़ा चोटा कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, On a morning walk, तीन परसन है, जो की बाहर गए, ठीक है, तीन लोग जे, बाहर गए, Their steps measure, step मतलब, ऐसे जब चलते हैं, तो यह जो चलने का, मतलब, एक उन्होंने एक कदम चला, तो एक कदम कितना measure कर रहा है, वो एक कदम का measure बता रखा है, एक के कदम जो है, वो 30 cm measure कर रहा है, एक के कदम जो है, वो 36 cm measure कर रहा है, ठीक है, और तीसरे वाले के कदम 40 cm, भाई साब यह क्या आदमिया जानवर है, 40 cm चल रहे हैं, ठीक है, तो यह हमें बोल रखा है, कि तीनों के कदम इतने इतने cm कर रहे हैं, What is the minimum distance, question को समझना, question को समझोगे, trick लगा होगे, answer आएगा, What is the minimum distance each should walk so that each can cover the same distance in the complete steps, One also we're gonna find the same distance, बोला यह जा रहा रहा है, तीनों को स hypocborक करना है, तो कितना minimum distance उढको वॉють करना चाहिएं, तो हमें बताना हैं, कितना distance उभिवर्स यह यह क्टेप का पलाँ हैं, यह steps का major है, कि 30 cm चला, फिर एक और 30 cm चला, फिर एक और 30 cm चला, फिर 30 cm चला, इसे करते करते कुछ आगे पहुच जाएगा, कितने भी मीटर, cm कितना पहुच जाएगा, फिर 36 cm चलेगा, फिर उसके बाद 40 cm चलेगा, 40 cm चलेगा, तो हमें जो 3 quantity दे रखी हैं, हमें बताना है, कि same distance वो cover करें, तो अब देखो, 3 quantity से, एक छोटी quantity दिमाग में लो, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, देखो, हमें बताना है, same distance वो कैसे cover करेंगे, यह steps के measure है, steps के measure मतलब कदम कितने चल रहे हैं, तो जो कदम है, उनका measure है, कदम के measure है, यह distance नहीं है, distance तो हमेशा बड़ा ही होगा यार, distance बला, एक किलोमेटर चले, दो किलोमेटर चले, दस किलोमेटर चले, पंदरा किलोमेटर चले, ऐसे होगा distance तो, इतना कोई है कि, मालो इन तीनों से कोई छोटी quantity ले लू मैं, मेरे को सोच रहा है, answer क्या होगा, इन तीनों से बिल्कुल छोटी quantity कोई सोच लो, यह एक है 30, तो क्या आंसर 2 हो सकता है मैंने बिल्कुल छोटी सी quantity imagine कर ली 2 तो क्या आंसर 2 हो सकता है 2 cm आंसर हो सकता है कि वह तीनो 2 cm चल रहे है अब भाई उसका कदम ही 30 cm कहा है तो वो 2 cm कैसे चल लेगा क्या मेरी बाद समझ में आ रही है क्या मेरी बाद समझ में आ रही है अरे यार जब उस बंदे के सबसे चोटा जो चल रहा है उसका एक कदम ही 30 cm है तो वो 2 cm कैसे चल सकता है इतना सा कदम चलेगा ऐसे करके ऐसे चलेगा बस तो 2 cm तो आंसर नहीं हो सकता मतलब कि हमें बड़ा आंसर चाहिए हमें बड़ा आंसर चाहिए हमें गिवन से बड़ा आंसर चाहिए यह जो गिवन हमें दे रखे हैं इससे बड़ा आंसर चाहिए तो हमें LCM चाहिए हमें LCM चाहिए हमें गिवन से बड़ा आंसर चाहिए यह जो तीनों quantities हैं, इस given quantities से बड़ा answer चाहिए, तो अगर given quantities से बड़ा answer चाहिए, तो LCM लेंगे, तो मतलब हमें क्या करना है, हमें LCM लेना है किस-किस का, 30 cm का, 36 cm का, 30 cm, 36 cm, और 40 cm का, इन तीनों का LCM जो होगा, it is your answer, समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए, तो हमें, हमने सबसे पहले क्या करा, मैं आपको तरीका बताना हूँ, फिर से देख लो, एक है 30, एक है 36, एक है 40, एक बंदा 30 cm का कदम ले रहा है, एक बंदा 36 cm के कदम ले रहा है, एक बंदा 40 cm के कदम ले र करें तो माल लो एक तो इनसे छोटी कॉंटिटी माल लो दो तो क्या 2 cm हमारा आंसर होगा distance में कि सिर्फ 3 के 3 2 cm कवर करें अब भाई सबसे चोटे के कदम ही 30 cm के हैं तो 2 cm कैसे चलेगा तो 2 cm तो यह बड़ा निकालना है इन तीनों से बड़ी आंसर निकालना है इन तीनों से बड़ी क्वांटिटी निकालना है तो बड़ी के लिए 2016 एक बच्चा क्लास का है भुण का सरस अरें लॉल्यूम का लिक्चर मिरी जान ना रहा हुत ما रहं में इनu का चैनल के मेरें नहीं है न गora तीन सो साथ, तीन सो साथ हा रहा है LCM, पक्का, मैं मेरे को नहीं पता क्या रहा है, मैंने नहीं निकाला, तीन सो साथ हा रहा है, तो पता दो, तीन सो साथ हा रहा है, यह निकाल के देखें, तीस का लिका लें, अगर हम तीस का निकालें, तो टू, फिफ्टीन, थ्री, तो तीस का होगा 2 x 3 x 5 ठीक है यह 30 का हमने लिख दिया फिर हमें क्या चाहिए हमें 36 चाहिए 36 का क्या होगा 2 1 2 2 8 जा 16 2 9 जा 18 3 3 9 और 3 बंस आ 3 तो जो 36 है वह होगा 2 square into 3 square यह हो गया 36 36 के बाद हमें क्या चाहिए हमें चाहिए 40 का तो 40 का अगर हम निकाले तो 2 20 2 10 2 5 और 5 एक तो 40 जो है वह बन रहा है 2 cube into 5 यह बन रहा है मारा 40 इन तीनों का LC हम निकालना है तो LC हम अगर निकालना है तो जो जो अलगला quantity दिख रही है उसको ले लो तो क्या-क्या तो मेर को दिख रहा है त्री भी मेर को दिख रहा है तो की कौन सी maximum power हम ले सकते हैं यहां से त्री की maximum power क्या मिल रही है में तू मिल रही है 5 की maximum power कौन सी available है 1 is available है तो 2 cube, 2, 2's are 4, 4, 2's are 8 3, 3's are 9 और 5 तो 8, 5's are 40 और 4, 9's are 36 360 is your answer 360 is your answer, ठीक है? तो ऐसे आप निकाल लोगे मैंने जिसको नहीं समझ में आ है उसके लिए मैंने LCM में निकाल लिया तो 360 cm, भई सारे cm में चल रहे हैं तो 360 cm is your answer तो आपको समझ में आ गया given quantities से बड़ी निकाल ली है तो LCM, given quantities से छोटे निकाल ली है, तो HCF उल्टा है देखो, बड़ा के लिए least common multiple निकाल रहे हैं और छोटे के लिए highest common तो उल्टा है, ऐसे याद रख लेना ठीक है? आगे बढ़ते हैं अब आप इस वाले में बताना क्या करना है हमें, इस वाले में बताओ simple सा बसे एक concept simple सा बसे एक concept given से बड़ी, अगर given से बड़ा answer निकालना है given से बड़ा answer निकालना है तो LCM और अगर given से छोटा answer निकालना है तो HCF ठीक है? HCM निए HCF, HCM लिख दिया हो नहीं है, HCF यह हो गया जल्दी सोचो भाया गेन नहीं अगेन आएगा, का है गेन अगेन, हाँ अगेन आएगा, भाया इस बार मैस का पिपाइब है पर क्या तफ आएगा, मेरे से पढ़ रहे हो तो नहीं तफ होगा, मेरे से नहीं पढ़ रहे हो तो तफ होगा सिंबल से बाद LCM लेंगे HCF लेंगे, सोचो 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 पात में, प्रिया जो है वो 18 मिनट लेती है, एक राउंड को कंप्लीट करने के लिए, मालो प्रिया यहां से चलनी शुरू हुई तो यहां से चलनी शुरू हुई, इधर गई, तो यहां से घूम की जब वापस आई, तो प्रिया को लग रहे हैं 18 मिनट राउंड को कंप्लीट करने में, और हमारे जो दूसरे भाई यहां, रवीश, रवीश भाई को टाइम लग रहा है कितना? 12 मिनट तो रवीश भाई जब राउंड कंप्लीट करेंगे तो रवीश जल्दी कर रहे हैं, प्रिया को तो थोड़ा सा जाधा टाइम लग रहा है Suppose they both start at the same point दोनोंने same point से start करा, ठीक है? And at the same time तो दोनोंने same time पे same point से start करा And go in the same direction अरे मान लिया भाई, ठीक है, एक के पीछ एक जाएगा साथ में चलेंगे After how many minutes, they will meet again at the starting point भाई वो यहां से चलना शुरू करेंगे तो यह 18 मिनिट में यहां वापस आएगी यह 12 मिनिट में यह वापस आएगा फिर वो जब 12 मिनिट में यहां वापस आएगा रुकेगा कोई इसके लिए, तो चलता रहेगा चलता रहेगा आगे चलता रहेगा ऐसे वो 18 मिनिट तक चलती रहेगी चलती रहेगी तो एक 18 मिनिट फिर आगे चलेगी फिर यह भी 12 मिनिट फिर आगे चलता रहेगा तो मालों दो राउंड हो गए तीन राउंड हो गए कित्रे भी हो गए तो कितनी देर बाद वो यहां मिलेंगे तो हमारे पास दो quantity है तो हमारे पास दो quantity है सोचो हमारे पास दो quantity है एक है बारा और एक है बारा मिनिट में में टाइम निकालना है न एक है बारा मिनिट एक है अठारा मिनिट एक है बारा मिनिट और एक है 18 minute तो हमें बताने हैं कितनी देर बाद ये दोनों यहां मिलेंगे तो एक तो इनसे छोटा imagine कर लेते हैं बिल्कुल छोटा, वापस एक 2 imagine करें क्या 2 minute बाद दोनों मिल जाएंगे starting point पर वापस क्या 2 minute बाद दोनों के दोनों starting point पर आ जाएंगे इसको तो भाई साब 12 minute लग रहे हैं इसको 18 minute लग रहे हैं दो minute में पहुझ गए दोनों starting point पर ऐसा हो सकता है logic, logic 2 minute के अंदर-अंदर मैंने एक छोटी quantity imagine करी, बिल्कुल छोटी, तो मैंने छोटी मान लो 2, तो क्या 2 minute में दोनों के दोनों वापस यहां घूम के आ जाएंगे इसको लगी 12 minute रहे हैं, इसको लगी 18 minute लेंगे तो 2 minute में एक ऐसे वापस आ जाएंगे तो मतलब हमें given से बड़ी quantity निकाल ली है छोटी से बात नहीं मन रही हमारी, 2 minute से बात नहीं मन रही LCM of 12 and 18, 36, 36 आ रहे है सबका, LCM of 12 and 18 is 36, आ रहे है, LCM of 12 and 18 is 36, आ रहे है, LCM of 12 and 18 is 36, आ रहे है, LCM of 12 and 18 is 36, बस सिंपल था, हमने का भी एक छोटी quantity इमेजिन करते हैं, मैंने का 2, क्या 2 minute पर दोनों मिल जाएंगे, नहीं मिलेंगे, तो मैंने मेरे को छोटी नहीं चाहिए, मेरे को बड़ी चाहिए, छोटी नहीं चाहिए, तो अब्वियसी बात है, दूसा option का है, बड़ी, बड़ी के लिए LCM लेना है, बड़ी के लिए LCM अगला question पर है, CBSE 2012 को question है, length, breadth and height of a room are इतना इतना इतना, तो length जो है हमारी, वो है 8 meter, 50 centimeter, 8 meter को मैं क्या लिख दूँगा, 8 meter, भई दोनों, भई एक meter में, एक centimeter में, तो एक जैसा बना लेते हैं, तो 8 meter हो जाएगा 800 centimeter, तो 800 centimeter प्लस 50 centimeter, मतलब इसको मैं 850 centimeter लिख सकता हूँ, 8 meter, 550 centimeter, मैं 850 centimeter लिख सकता हूँ, तो इसको मैं लिख दी, 850 centimeter, breadth जो है हमारी, वो है 6 meter, 25 centimeter, तो इसको मैं लिख सकता हूँ, 625 centimeter, और जो हमारी height है, वो है, 4 meter, 75 centimeter, 4 meter, 75 centimeter, तो यह हो गई, 475 centimeter, हो गई, 8000 से हमने शुरू करा था, है ना, बीच में 9000 भी हुए थे, और अब है 8300, तो मतलब अगर हम पीक को ले 9000, तो 700 बच्चों की भीड चली गई, 700 बच्चों की भीड चट गई है, देखते हैं, देखते हैं, एंड तक कितने, एंड तक कितने रुखेंगे, कोई like नहीं कर रहा, like तो कर देंगे यार, like उनको आता है करना, like तो सब बच्चों को पता करना होता है वीडियो को, अब उनको इतनी प्यार है मेरे से, तो like तो जरूर करेंगे न, तो length, breadth and height of our room are this, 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 अब हमें क्या question है, question है, find the length of longest rod, that can measure the dimension of the room, longest rod मतलब scale माल लो, scale माल लो, हमें scale की जरूरत है, कभी भी न, question पर मत जाना, यह मत सोचना, longest पूछा है, बड़ा पूछा है, बड़ा पूछा है, तो LCM ले ले लेता हूं, नहीं, नहीं कभी भी क्वेशन पर मज जाना समझना को यह मत सोच लिख लिखा है तो कुछ टीचर्स ऐसे बताते है smallest तो LCM लेलो longest तो HCF लेलो ऐसे मत लिखना ऐसे मत समझना जो मैं आपको बताए है ट्रिक उससे समझना तो हमें एक मालो एक एक scale की जुरूत है, एक ऐसे scale की जो की इन तीनों, जो की इन तीनों को measure कर पाए, एक room है, room की length हमें पता है, room की breadth हमें पता है, room की height हमें पता है, तो HCF लेंगे। दिमाग में सोचते हैं थोड़ा सा। इन तीनों से अगर हम कोई छोटी क्वांटिटी ले लें। मालो मैंने ले लिया पान सेंटीमीटर तो क्या पान सेंटीमीटर का स्केल इसको मेजर कर पाएगा। आठ्सो पचा सेंटिमेटर रहो पांच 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 करते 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 आठ्सो पचास में पहुँच जाओंगा ठीक है अगर मैं बड़ी ले लो इन तीनों से कोई मालो हमारा यह रूम है ठीक है हमारा यह रूम है यह मारा रूम है यह जो है यह आठ्सो पचास मीटर है यह आठ्सो पचास मीटर है मालो ठीक है यह यह तो ब्रेट्ट हो गई आपकी मैं लेंथ की बात कर रहा हूं लेंथ जो है हमारी यहां से यहां तक आठ्सो पचास मीटर ठीक है? मेरे परस अगर कोई छोटा सा scale होगा, तो छोटे से scale को मैं क्या करूँगा? यह माझनलो, यह चोटा सा scale है. इस चोटे से scale से मैं पहले यहाँ कर पाहूँगा. ऑपाहूँगा? नहीं हो पाहँगा? इतने बड़े की क्या ज़ूरत है हमें? रूम ही हमारा छोटा सा है. तो इतने बड़े स्केल को हम यहाँ पे fit कैसे कर पाएंगे? थोड़ा सा लॉजिक की बात समझो. बड़े स्केल से आप छोटी quantity कैसे मिजर कर होगे? नहीं कर पाऊगे. बड़े स्केल से आप छोटी quantity कैसे मिजर कर होगे? नहीं कर पाऊगे. तो बड़े इसकी आंसर की ज़ूरत नहीं है हमें. हमें बड़े आंसर की ज़ूरत नहीं है. हमें छोटे आंसर की ज़ूरत है. है जब भी हमें छोटे आंसर की जोरत होती है हम HCF निकालेंगे जब हमें छोटे आंसर की जोरत होगी तो हम HCF निकालेंगे तो यहां पे हमें HCF चाहिए किस का 850 का 625 का और 600 475 का आप यह मस सोचो कि भया बड़ा स्केल होगा तो थोड़ा सा बाहर निकलेगा उससे पता चल जाएगा अरे यार ऐसे मत सोचो कि तुम्हाई गर का कमरा है वो मालों एक क्यूबोइड है बस उसको फिट कैसे करोगे इतने बड़े स्केल को फिट कैसे करोगे तो मुड़ जाएगा तूट जाएगा समझ पारे यह मत सोचो भागा थोड़ा सा बाहर ने कल जाएगा क्या हो गया यह नहीं पास है इत्ता सा रूम बस उसमें कैसे फिट करोगे कौन कौन भाइया की शादी में आएगा खाना दिर आओगे तो मैं भी आँगा कर वरी है बताओ तो हमें क्या निकालना है हमें निकालना है हम भी यह बीट बोर्ड एक्जाम के पाली ऐलेक्शन लडंगे अच्छ तो मैं बताना ह्ने इन तुनओं तो हमें 25 cm के scale से answer आ जाएगा आगे बढ़ें अगला question जो है अगला question कहता है इसके लिए एक छोटा सा आपको formula की ज़रोत है यह formula पे दो बार सवाल पूछ रखा है 11 और 12 में फिर से आ सकता है formula यह है एक formula है एक formula है एक formula है कि अगर दो नंबर है a and b a and b यह दो नंबर है दो नंबर है तो hcf of a and b into lcm of a and b जो होगा a और b को hcf निकाला आपने a और b का lcm आपने निकाला तो वो किस के बराबर होगा वो इन दोनों के product के बराबर होगा मतलब a into b के बराबर हो यह formula है जो आपको थोड़ा काम आएगा यह formula है कि अगर a और b दो नंबर है तो उनका hcf और को product करेंगे तो वो a और b के product के बराबर आएगा ठीक है अब यह सवाल को करो अब यह सवाल को करो करो अब यह tenía बराबर होगा । करो 멋있ष है भॉक हॉआ सजे हैं कि अगरा को रख़ Whenever we go back on the video आप即ए हैं के अगर सवाल के तोन şey बराबंब baik करो करेंगें लुअंगें पोशः हैं करेंगें हैं? करेंगें लुआंट मैं quoi? अगया? R की value निकाला या देखो हमें गए रखा है दो नमबर है 253 और 440 दो नमबर है कौन-कौन से 253 253 और 440 ये दो नमबर हमें दे रhelखे है इन दोनों का हमें HCF दे रखा है 11 LCM दे रखा है इतना हमें R की value निकाला लिए हमें पता है HCF of 253, 440 into LCM of यह formula हमने पढ़ा LCM of 253-440 यह होगा 253 into 440 के बराबर बाइ, दोनों का LCM और दोनों का HCF का product दोनों के number के product के बराबर होगा HCF हमें क्या दे रख़े HCF हमें दे रख़े 11 LCM हमें क्या दे रख़े 253 into R 253 into R यह हमें LCM दे रख़े इक्वल टू 253 into 440 तो easy peasy है यह तो 253 into 253 गया 11 चोके तो 40 तो R की value यहां से आगई 40 R की value यहां से आगई 40 ठीक है? R की value आगई 40 simple सा एक formula है A into B equal to HCF of AB into LCM of AB इसी formula से इसी formula से आप यह वाला सवाल भी कर सकते हो इसी formula से आप यह वाला सवाल भी कर सकते हो जो हमने यहां पर अलग-अलग से निकाला था जो आपने अलग-अलग से निकाला था इसी formula से आप कर सकते हो क्या हमें LCM upon HCF चाहिए तो हमें पता है LCM into HCF जो होता है वो A into B के बराबर होता है वो a into b के बराबर होता है तो हमें upon में चाहिए कैसे करोगे बताओ a upon b कर दोगे यार ओप जिस सी बात है 4 by 2 हो जाएगा answer 2 by 1 आगया ठीक है तो आप ये आप ये formula भी समझ गए आप ये formula भी समझ गए एक इस slide दो बार आ गई अरे वह तो इस slide को delete कर देते हैं इस slide को यहां से delete कर देते हैं अब हम आते हैं rational और irrational नंबर पे 7.8 के around 9000 थे ना तो यहाँ दो हजार बाइस सो बच्चों की भीड चली गई है बाइस सो की भीड चट चुकी है देखते हैं आखरी तक कित्ते रहेंगे बाइया आपकी शादी में आऊंगा बहुत शयतान हो बहुत शयतान हो बहुत शयतान हो बहुत शयतान हो अब आते हम rational और irrational numbers पे यह आपका last topic है यह आपका last topic है इस chapter का ठीक है तीन दो topic हमने खतम कर दिये word problem हमने खतम कर दिये prime factorization, hcf, lcm हमने खतम कर दिया अब बचा है हमारा rational और irrational numbers इसके बारे में पढ़ते हैं फिर हम आज के इस lecture की समभति करेंगे तो देखो जी rational number क्या होते हैं ऐसे numbers जिसको हम p upon q की form में लिख दें जहाँ पे p and q does not have any common factor इसे हम कहते हैं rational numbers तो rational numbers आजा numbers in the form of p upon q जिसमें p और q के कोई और common factor नहीं होते क्या बोल दिया आपने भहिया जैसे कि मालो 7 upon 6 ये एक rational number है rational number है p upon q के form में है अब भहिया आपने ये क्या लिखा p and q does not have any common factor मतलब देखो अभी इसके बाद और नहीं कट सकते अभी इसके बाद और नहीं कट सकते जैसे कि 14 upon में 12 है मालो 14 upon 12 है तो क्या ये rational number है नहीं अभी नहीं है ये rational number इसमें इन दोनों के common factors अभी दिख रहे हमें 2 7s are 14, 2 6s are 12 अब जो 7 by 6 बन रहा है अभी ये rational number तो कोई भी common factor नहीं होना चाहिए बिल्कुल least वाला version होना चाहिए सब कटपीट के जो version बन रहा है उसे हम क्या कहेंगे उसे हम rational number कहेंगे तो P and Q does not have any common factor ये वाला आपको चीज समझ में आ गई है ना ये हमने rational number पढ़े अब अगर हम बात करें irrational number की irrational number क्या होते है irrational number आपके ये root 2 root 5, root 7 root over of any आप ये मान सकते हो prime number ये हमारे क्या बनते हैं root 2 plus root 3 ये बन गए root 7 minus 3 4 plus ऐसे 4 root 3 4 plus root 2 ये सारे क्या है हमारे ये सारे हमारे irrational number बन गए ठीक है यह सारे हमारे irrational number बन गए हमारे chapter में क्या चीज है हमारे chapter में एक बहुत ही famous question है हमारे chapter में एक बहुत ही famous question है जो की है proof of irrationality जैसे की proof that root 2 is irrational हमें proof करना है कि यह irrational number है हमें proof करना है कि यह irrational number है अब इसका जो proof है आपके exam में बहुत बार CBSC ने पूछ रखा है 2x3 number में ठीक है तो इसलिए अलग अलग तरीके हैं कुछ teachers कुछ तरीके से करवाते हैं मेरा जो तरीका है, जो मैं सब बच्चों को पढ़ाता हूँ, वो मैं आपको यह पर बताने वाला हूँ, अगर आपके master ने किसी और तरीके से पता है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यह तरीका थोड़ा बढ़ा है, तो आप इससे मत करना, उससे करना, यह हमारा अगला टॉपिक है, हमें प्रूफ करना है, रूट टू इस इर्रेशनल लंबर, कैसे प्रूफ करेंगे, इस प्रूफ इस ड़न बाई, कॉंट्राडिक्शन, कॉंट्राडिक्शन से हम इस प्रूफ को कर रहेंगे, कॉंट्राडिक्शन मतलब, हम माल लेंगे कि यह rational है हम पहले माल लेंगे कि यह rational number है और फिर हम कहेंगे रे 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 हमसे गलती हो गई हमसे गलती हो गई रे बाबा गलती हो गई irrational ही है इस तरह से हम इसको प्रूफ कर रहे होंगे क्या बोला मैंने हम माल लेंगे कि यह rational है let root to is rational let root 2 is rational ठीक है? हमने माल लिया root 2 एक rational number है अगर ये एक rational number है तो हम root 2 को P by Q की form में लिख सकते हैं जहाँ पर P and Q P by Q की form में लिख सकते हैं जहाँ पर P and Q does not have any common factor any common factor यही तो हमने पीछे लिखा हम इसको P by Q की form में लिख सकते हैं जहाँ पर P and Q does not have any common factor, मतलब कि यह सबसे छोटे हैं, इसके बाद यह नहीं कटेंगे, तो हमने इसको P by Q की फॉर्म में लिख दिया, root 2 को, ठीक है, लिख दिया, एक थिवरा में छोटी सी, इस पर आते हैं हम इस पर, एक थिवरा में छोटी सी, पहले वो बता लो, देखो, if P divides A square, then P divides A also, छोटी सी थिवरा में, यहाँ पर यह इस P से कोई relation नहीं है, इस P से कोई relation नहीं है, यह मैं आपको ऐसी एक थिवरा में बता रहा हूँ, यह एक important थिवरा में है, यह आपको पता होनी चाहिए, कोई divide कर रहा है, यह मालो, यह मालो 6 square को कोई divide कर रहा है, मालो 2 जो है, वो 6 square को divide कर रहा है, तो 2 जो है, वो 6 को भी divide करेगा, यह theorem है, ओव्यस सी बात है, 6 square मतलब 6 square को अगर ही divide कर रहा है, 36 को अगर 2 divide कर रहा है, कर देगा, 18, तो मतलब अगर यह six square को डिवाइड कर रहा है तो यह six को भी डिवाइड करेगा तो यह एक theorem है कि if p divides a square then p divides a also यह चोटी सी theorem है यह हमें काम आएगी यहां पर इसलिए मैं आपको बता रहूं वापस आते हैं इस question पर वापस आते हैं इस question पर देखो ध्यान से देखना वापस एक बार रटना है आपको basic सी बात है रटने वाली चीज़े कैसे पुरूफ होता है ऐसी आपके सारे पुरूफ होंगे आगे तो let root 2 is rational यह माल नहीं हमने तो root 2 को हमने P by Q की form में लिख दिया ठीक है squaring both sides squaring both sides तो दोने sides हम क्या करेंगे अब square कर देंगे तो बन गाएगा 2 बराबर P square by Q square root 2 का square 2 हो जाएगा P square by Q square बन गया तो यहां से बन जाएगा Q square बराबर P square by 2 यहां से हम यह देख सकते हैं कि 2 divides P square बहुत P square को जब 2 ने divide करा तो कोई number हमें मिला जो की remainder नहीं मिला ना में P square by 2 कोई number मिला मतलब कि 2 जो है वो P square को divide कर रहा है तो हम यह कह सकते हैं therefore 2 will divide P also 2 P को भी divide करेगा 2 P को भी divide करेगा है यहां हमने first equation कह दी तो अगर 2P square को डिवाइड कर रहा है तो 2P को भी डिवाइड करेगा मतलब की कुछ ऐसा बन जाएगा यह मतलब की 2 जो है वो P को भी डिवाइड करेगा तो जब 2 ने P को डिवाइड करा तो मालो यह N बना तो यहां से हमें मिल गया P की value 2N मिल गई इसको put कर दो first में put in first इसको put कर देंगे इसको put कर देंगे इस first में तो यहां से बन गया Q square बराबर 2N का square P की value 2N रग दी 2N का square by 2 तो यहां से बन गया Q square बराबर 4N square by 2 2 से 2 कटा तो यहां से बन रहा है Q square by 2 बराबर N square अब देखो वापस से 2 ने q square को divide करा और एक n मिला 2 ने q square को divide करा और एक n मिला मतलब कि यहां से भी हम कह सकते है 2 divides q square also 2 divides q square अगर q square को कर रहा है तो q को भी करेगा तो 2 divide q also तो 2 ने तो q को भी divide कर दिया बैसाब तो 2 ने तो q को भी divide कर दिया माँलो यह m बना लेट तो यहां से मिल गया हमें Q बराबर 2M मिल गया Q बराबर 2M मिल गया P बराबर 2N है Q बराबर 2M है तो भाई P by Q जो होगा वो बन जाएगा 2N upon में 2M यह क्या हो गया? यहां पर तो हमें 2 भी दिख रहा है भाई Q जो है वो ऐसे नमबर है जिस का कोई भी अब common factor नही होगा यहां पर वह 2 और 2 दोनों में common दिख रहे हैं यहां पर तो 2 और 2 जो हैं यह common factor दिख रहे है P upon Q में पर हमने स्आम यहां बोला तो P upon Q का कोई common factor नही होगा तो इस assumption इस contradiction या फिर यह जो हमें मिला this this result is due to our wrong assumption यह जो contradiction आया result बोलोगे contradiction बोलोगे एकी बात है contradiction लिख सकते हैं तो this contradiction यह जो contradiction आया कि भाई P upon Q तो कोई भी common factor नहीं लेता था पर यहां दिख गया P upon Q 2 common factor ले रहा है तो this contradiction contradiction is due to यह क्यों हुआ contradiction? due to our wrong assumption यह जो हमने wrong assumption ले लिया था क्या wrong assumption लीती हैं हमने? क्या wrong assumption लीती हमने? that की root 2 is rational हमने wrong assumption ले लीती की root 2 rational है तो हम माफी मांगते हैं तो hence root 2 is irrational hence root 2 is irrational तो यह जो पूरूफ है यह बिलकुल आये बैंगन जैसा है यह जो पूरूफ है यह बिलकुल बैंगन जैसा है अब यह एक बार और करेंगे हाँ An Mrd में अलब तरीका है किसी टीचर अलब करवाते हैं परको को है सबस कर ले तो देखो Steps है Steps किया है माल लिया रूट्ट टू रेशनल है अगर 알ो डीचनल है तो all upon q में होगा square कर दिया square कर दिया मेरे को मिल गया 2 बराबर p square by q square तो q square q square इधर गया 2 इधर गया तो q square बराबर p square by 2 हो गया तो जब मैं p square को 2 से divide कर रहा हूँ तो मेरे को एक q square मिल रहा है कोई remainder नहीं मिल रहा मतलब इसको completely divide कर रहा है मतलब कि 2 जो है वो p square को divide कर रहा है और मैंने इक theorem बताई की अगर कोई a square को divide कर रहा है तो 12 p को भी करेगा ठीक है तो मैंने माल लिया जब 2 ने p को divide करा तो n आया कुछ तो p लाबर 2 वेन अया यह 2n उठाकर मैंने यहा पूँट करा मैंने देखा, 2 जो है, वो q को भी डिवाइड कर रहा है, q square by 2 equal to n square आ रहा है, तो 2 ने तो भाई साब, यहां q square को भी डिवाइड कर दिया, मतलब 2 तो q को भी डिवाइड कर रहा है, तो मैंने का भाई, q को जब 2 ने डिवाइड करा, तो मालो m आया, तो q की value 2m आ गई, p आया 2n, q आया 2m, तो p upon q आया 2n upon 2m, यहां मैंने बोला तब p और q के कोई common factor नहीं है, p और q जो है, बिल्कुल कटपीट के आया है, और यहां मैं बोल रहा हूँ, यहां पर 2 upon 2 दिख रहा है, मैंने को common factor, दोना में common factor 2 दिख रहा है मुझे, तो यह जो contradiction हुआ, यह जो contradiction हुआ, यह क्यों हुआ, क्योंकि हमने यहां पर गलत assumption ले ली थी, कि यह एक rational number है, हमने यहां पर यह गलत assumption ले ली थी, कि यह rational है, तो हमने गलत assumption ले थी, rational है, तो क्या होगा, यह assumption गलत होगई, मुझे माफी हो गई, माफ कर दो, irrational है, irrational है, ठीक है, हो गया थी, बैंगन समझ में आ गई, आएं बैंगन, ठीक है, तो root 2 is irrational, यह हमने प्रूफ कर दिया, एक और करें, एक और करें, एक और करें, प्रूफ देट, प्रूफ देट, प्रूफ देट, प्रूफ देट, प्रूफ देट, प्रूफ देट, रूट 7 is irrational, हमें प्रूफ करना है, तो हमें रूट 7 को irrational प्रूफ करना है, कैसे करेंगे, 7100 बच्चे, 3000 की भीड चट गई, तो प्रूफ देट, रूट 7 is irrational, कैसे करेंगे कैसे करेंगे, देखो, कैसे करेंगे, देखो, माल लेंगे, माल लेंगे root 7 जो है, वो rational है, माल लेंगे, rational है, अगर rational है, तो root 7 को मैं लिख दूँँगा, P upon Q, जहाँ पे P and Q does not have common factors, जहाँ पे P और Q के कोई भी common factors नहीं होंगे, ठीक है, squaring both sides कर दूँगा, मैं, squaring both sides कर दूँगा, मैं, तो यहाँ से बन गया 7 बराबर P square by Q square, Q इदर आ गया, 7 इदर आ गया, तो Q square बराबर आ गया, P square by 7, यहाँ से मैंने देखा, यहाँ से मैंने देखा, कि 7 divides, 7 divides P square, अगर 7 P square को कर रहा है, तो 7 will divide P also, 7 will divide P also, तो मतलब 7 ने, P को divide कर रहा, P को divide कर रहा जब 7 ने, तो मैंने माल लिया N आया, मैंने माल लिया N आ रहा है, तो P बराबर आ गया, 7 N, यह P बराबर 7 N मैं है, आपर first में put करूंगा, तो put in first, put in first, तो P बराबर 7 N करेंगे, तो Q square बराबर 7 N का square by 7, तो यहाँ से बन रहा है, Q square equal to 49 N square by 7, तो 7, 7s of 49, तो Q square by 7, यह 7 इदर आएगा, equal to N square बन रहा है, यहाँ से हमने देखा, कि 7 divide Q square, भई 7 ने Q square को भी divide कर दिया, therefore 7 divide Q also, 7 divide Q also, तो 7 ने तो भाई साब Q को भी divide कर दिया, तो 7 ने Q को divide कर रहा, तो यह माल लो M है, तो Q बराबर आगया, 7M, अब मैं अगर P upon Q करूँ, तो वह बन रहा है, 7N upon 7M, अब मैं P upon Q करूँ, तो बन रहा है, 7N upon 7M, तो यहाँ पर हमने देखा, कि 7 is a common factor, 7 एक common factor दिख रहा है, पर हमने तो बोला था कि कोई common factor नहीं होगा, तो this contradiction, this contradiction, is due to our wrong assumption, our wrong assumption, हमने क्या wrong assumption ले ली थी, that root 7 is irrational, हमने assumption ले ली थी कि root 7 is rational, हमने तो मान लिया था, root 7 rational है, तो यह assumption हमारी गलत हो गई, तो hence, root 7 is irrational, hence, root 7 is irrational, ठीक है जी, ठीक है जी, यह बात हो गई हमारी root 7 की, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब कुछ questions कैसे आते हैं हमें, कुछ questions जो CBSC ने और भारी पूशने लग गए, उसके पीछे concept है छोटा सा ही देख लो, रेशनल प्लस रेशनल क्या होगा, या रेशनल माइनस रेशनल क्या होगा, या रेशनल इंटू रेशनल करेंगे तो क्या होगा, या रेशनल अपॉन रेशनल करेंगे तो क्या होगा, बताओ, कोई भी रेशनल ले लो, 1 बाए 2, तो 1 बाए 2 प्लस 1 बाए 2, 1, वन भी रेश्नल है तो रेश्नल प्लस रेश्नल करो तो भी रेश्नल मिलेगा रेश्नल माइनस रेश्नल करो तो भी रेश्नल मिलेगा रेश्नल इंटू रेश्नल करो तो भी रेश्नल मिलेगा रेश्नल अपॉन रेश्नल करोगे तो भी रेश्नल मिलेगा हमेशा हमेशा बैस कि बाद करेंगे सरे इंट्ड रेशनल की बात करेंगे अगर एक मैं नेमं Rick tomorrow तो बन जाइगा 2 रूट्टु ठीक है कि रूटुप मैं मैं मईणज रूट्टु जूड़ थो जैघा जी रो मनино 0 rational है 0 rational है 0 upon 1 P upon Q form आ गया मालो यहां root 2 ले लिया तो बन गया अपना root 2 minus root 2 0 और मैंने ले लिया root 2 और एक ले रहा root 3 तो root 2 minus root 3 क्या बन रहा है वो तो irrational बन रहा है तो हम यह कह सकते हैं कि इस case में cannot say कभी rational बनेगा, कभी irrational बनेगा तो irrational irrational के case में plus rational हो जाए या irrational minus rational हो जाए या irrational into rational हो जाए या irrational upon irrational हो जाए कुछ ऐसा हो जाए तो क्या होगा irrational rational होगा irrational plus rational irrational minus irrational हो जाए इस case में क्या होगा बताओ हाँ, both की बात कर रहा हूँ न अब बताओ both में क्या होगा both में क्या होगा बहुत में क्या होगा भाई मालो रेशनल में इर्रेशनल जोड़ू मैं मालो टू में रूट टू जोड़ू टू प्लस रूट टू इर्रेशनल बन रहा है वन प्लस रूट टू इर्रेशनल बन रहा है जीरो प्लस रूट टू इर्रेशनल बन रहा है इर्रेशनल, root 2 into 3 इर्रेशनल, तो ये भी इर्रेशनल मिलेगा, except except, except रेशनल 0 हो जाए जब रेशनल 0 होगा, तो रेशनल मिलेगा, वानी बाकि हर cases में हमें इर्रेशनल मिलेगा, similarly यहाँ पर रेशनल not equal to 0 होना चीए, वरना ये भी हमेशा irrational मिलेगा वन्ना ये भी हमेशा irrational मिलेगा तुरुत्तु ठीक है तो ये हमारा छोटी सी बात है इस case में हम कुछ नहीं कह सकते इस case में हमेशा rational इस case में हमेशा irrational बस R0 नहीं होना चीए बस R0 नहीं होना चीए ठीक है? हाँ जीरो से multiply करेंगे, एक बच्चे ने आया ना doubt, वही बच्चे के doubt होते हैं, कि बच्चे जीरो लगा देंगे तो क्या होगा, जीरो लगा देंगे तो वो नहीं होगा, जीरो लगा देंगे तो वो rational होगा, बाकि सारे cases में ये irrational बनेंगे, ठीक है, तो अगर किसी भी irrational में मैं rational जोड़ दूँ, किसी भी irrational में rational multiply कर दूँ, किसी भी irrational को divide कर दूँ मैं, तो उन सब case में ये irrational ही रहेंगे, ठीक है, question क्या बनता है, question क्या बनता है, prove that, prove that, 2 प्लस root 2 is irrational, prove that, 2 प्लस root 2 is irrational, यह हमें प्रूफ करना है, इसको कैसे करेंगे, देखो, वापस से contradiction, कि let, 2 प्लस root 2 is rational, हमने माल लिया, ये rational है, अगर ये rational है, तो 2 प्लस root 2 will be equal to P upon Q, where P and Q will not have, any common factors, any common factors, इस P upon Q को इदर ले जाता हूँ, root 2 को इदर ले जाता हूँ, यह 2 को इदर ले जाता हूँ, तो ये बन गया, root 2 equal to P upon Q minus 2, ये बन गया, ये बन गया, अगर मैं, right hand side को देखूँ, तो P upon Q है, rational है, minus, ये भी rational है, और rational में, अगर मैं rational minus करूँगा, rational में rational minus करूँगा, तो rational ही मिलेगा, तो ये वाली side तो मेरे को rational मिल रही है, भाई, right hand side तो मेरे को rational मिल रही है, और अभी थोड़ी देर पहले मैंने ये प्रूफ करा, कि ये irrational है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने ये, root 2 equal to, root 2 equal to root 2 is irrational यह मैंने proof करा root 2 is irrational यह मैंने proof करा तो मेरी जो LHS है LHS है यह LHS जो है यह मेरे को irrational मिल रही है आपको direct ऐसे नहीं लिखना है exam में कि यह irrational मिल रही है आपको proof करना है now checking root 2 ऐसे करके आप आगे लिखोगे आप आगे लिखोगे ऐसे कि checking root 2 करके, आप आगे ऐसे लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे, आप checking about root 2, फिर आप root 2 का कैसे चेक करोगे, root 2 का ऐसे चेक करोगे, जिससे आपने यहाँ पे चेक करा, यह, ऐसे करके आप पूरा चेक करोगे, तो ऐसे चेक करने के बाद, ऐसे चेक करने के बाद आप का होगे, कि भाई root to जो है root to जो है वो irrational है RHS rational LHS irrational दोनों equal कैसे हो सकते हैं LHS cannot be equal to RHS भाई LHS जो है LHS जो है वो हमारा irrational है RHS जो है वो हमारा rational है both cannot be equal both cannot be equal तो both equal नहीं हो सकते हैं पर यहाँ पर तो equal दिख रहे हैं तो ये equal क्यों दिख रहे हैं, this contradiction, ये जो equal हमें दिख रहे हैं, ये जो contradiction हमें मिली है, this contradiction is due to, due to, due to our wrong assumption, तो हमने जो wrong assumption ली, क्या wrong assumption ली हमने, हमने क्या wrong assumption ले ली, ये, कि 2 plus root 2 is irrational, ये हमने गलत assumption ले ली कि ये rational है, हमने गलत है जम्चल ले ली कि यह rational है तो हमने गलत ली थी तो अब हम माफ़ी मांग रहे हैं तो hence 2 पलस root 2 is irrational क्या मेरी बात समझ में आई बह्या पहले root 2 को irrational proof करना पड़ेगा बिल्कुल करना पड़ेगा क्योंकि exam में एको लिखोगे कि हमने तो अपनी copy में root 2 को irrational proof कर दिया था वो कहेगा तुमारी copy का मेरे को क्या लेना देना तुम अभी proof करके बताओ तो तुम इस step के बाद इस step के बाद check करोगे about root 2 कैसे check करोगे वो पूरा root 2 को भी irrational root 2 को भी irrational मानोगे p upon q में लिखोगे पूरा square वेर करके end में आप बताओगे कि root 2 जो है वो irrational आ रहा है पूरा बीच में आप वो ही लिखोगे जो अभी हमने पीछे proof करा तो आपने पूरा यहाँ पे proof लिखा whole proof यहाँ पे लिख दो, मैं लिख रहा हूँ यहाँ यहाँ right complete proof तो यहाँ पे आप complete proof लिखोगे complete proof करने के बाद आप कहोगे root 2 तो ही irrational है तो आप अब कहोगे कि LHS irrational बन रहा है RHS rational बन रहा है तो यह तो घलत होगया दोनों equal नहीं हो सकते तो यह contradiction क्यों आया क्योंकि हमने यहाँ पे इसको rational मान लिया था क्योंकि हमने यहाँ पे इसको rational बना लिया था ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है इस तरह से आप इसको proof करोगे similarly अगर आपको इस तरह से आजए similarly अगर आपको इस तरह से आजए similarly आपको इस तरह से आजए कि proof that proof that 4 root 5 is irrational यह हमें proof करना है 4 root 5 is irrational तो हम कैसे proof करेंगे simple है contradiction कि let 4 root 5 जब भी आप कोई proof करना होगा simple सी बात है contradiction मानोगे माल लेंगे कि ये rational है अगर ये rational है तो 4 root 5 को आप लिख दोगे P upon Q तो आपने क्या करा P upon Q तो ये root 5 इदर का इदर ही रहन दिया और 4 इदर ले गए तो P by Q into 1 by 4 ये ऐसे बन गया यहाँ पर ये rational ये rational तो दोनो rational into rational ये rational होगा rational into rational rational होगा पर ये जो है ये आप यहाँ पर proof करोगे यहाँ पर आप proof करोगे right proof that it is irrational ये यहाँ पर proof कर दोगे आप कैसे proof करोगे बिल्कुल वैसे कि इसको माल लोगे ये male rational है, equal to p by q squaring both sides करके आप बता दोगे कि root 5 क्या है? irrational है तो अब आप कह दोगे, कि भाई साब RHS जो है, वो तो हमारा rational मन रहा है, और LHS जो है, वो हमारा irrational बन रहा है RHS तो rational मन रहा है, LHS irrational बन रहा है तो ये cannot be equal both cannot be equal और दोनों को हमने यहाँ पर equal का sign लगा दिया तो both cannot be equal both cannot be equal तो equal नहीं हो सकते तो ये जो contradiction होई, वापस वह line लिखोगे कि this contradiction this contradiction is due to वापस यह के line लिख आँ हूँ, मैं भाई साब रट गही मेरे को, due to our wrong assumption wrong assumption हमने क्या wrong assumption ले ली थी that 4 root 5 is rational हमने assumption ले ली थी कि 4 root 5 जो है is rational, हमने गलत ले लिया था गलत ले लिया तो हम आफ कर दो जी hence 4 root 5 is irrational इसी के साथ आपका आज का समाप्त होता है chapter 6.4 के जो है बच्चे हमारे साथ आज last तक बने रहे शुरवात हमने करी थी 9000 पे around around 2600 बच्चों ने अपना दम तोड़ा 2600 बच्चों ने बीच में धराशाई हुए 6400 बच्चे एंड तक रुके रहे thank you so much अगर आप सभी ने आज की class को यहां तक enjoy करा आज की class को यहां तक देखा अब हम मिलेंगे कल की class में कल हम कर रहे होंगे कल हम कर रहे होंगे कल हम कर रहे होंगे कौन सा चेप्टर कौन सा लिखा है जी time table में कल हम कर रहे होंगे polynomials एक और निहायती असान चेप्टर यह सारे चेप्टर आपको इसलिए असान लग रहे हैं क्योंकि आपने भारी भारी चेप्टर शुरू में complete कर लिए, आपने triangles, technometry, area, related circles, surface area, volume, coordinate, geometry, ये सारे भारी भारी चेप्टर आपने शुरू में complete कर लिए, तो आपको ये वाले चेप्टर निहाई तिललू चेप्टर लगेंगे, क्योंकि इसमें कोई दिमाग लग रही नहीं निकालना है, तो आपको LCM यूज करना पड़ेगा, आपको console निकालना है, तो HCF यूज करना पड़ेगा, इसे करते ही आपके सारे सवाल बहुत अच्छे से sonst tape हो रहे हैं, तो आपके सारे सवाल अगर solve हो रहे हैं, तो आप इसके बाद यप छोटा सा homework करोगा, आपका homework separated ह होता है क्या होता है पर मैं फिर से इसलिए लिखता हूँ जिससे कि आपको remind हो जाए सबसे पहला काम आपका होता है कि आपको revise करने हैं यह सारे notes, notes revise करते ही, notes revise करते ही आपका दूसरा काम जो होता है कोई अगर बच्चा पूछे कि भाई या टेलिग्राम चैनल कहां पे है तो उस बच्चे को कह देना कि बेटा एक बार बस डिस्क्रिप्शन चेक कर ले तो डिस्क्रिप्शन में उसे टेलिग्राम चैनल का भी लिंक मल जाएगा टेलिग्राम चैनल के लिंक पे वो डिस्क्रि कर पाएगा बो जैसी आराम यह हमारे आज की यह हमारे आज के परवचन हो गया कंप्लीट यह हमारे आज के परवचन हो गया कंप्लीट थैंक्यू सो मच थैंक्यू सो मच मिलते हैं अगले चैप्टर में इजी पीजी चैप्टर आज हमने कंप्लीट करा बहुत मज़ा आया इ बस कितने बड़ी है दो गंटे से उपर कि आज भी क्लास हो गई मिलते हैं कल वाली क्लास में कल भी 9 बजे इसी समय पे आते हैं हम polynomial को समाप्त करने polynomial करेंगे फिर pair of linear equation करेंगे फिर quadratic equation करेंगे फिर AP करेंगे फिर statistics करेंगे probability करेंगे और मिलेंगे कल वाली क्लास में बाई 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 गोड नाइट तब तक के लिए भाई पढ़ना है फोडना है कहर मचा देना है आग लगा दिनी है टाटा गोड नाइट खाना खालो आप भी मैं भी खाऊंगा बाई बाइबाई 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 triangles की ट्रिक बढा दो भाया triangles की ट्रिक जो है वो ये है कि आपको शोवित भाया का lecture number two जो आपके इसी channel पे है day number two मेn triangles आपको दिख जाएगा उस triangles को आप देख लोगे आपको तरे सवासबज में आ जाएगे आप पूरी NCRT कल लोगे आपके NCRT से ट्राइंगल और प्रिवेर्ट कीज से ट्राइंगल कम्प्लीट हो जाएगा बाई बाई, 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 गुड नाइट, बाई